हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। तो हम पढ़ रहे थे हमारा class 11 physics का chapter 4 motion in a plane, जिसमें पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था relative velocity in two dimension, जिसमें हमने प्रॉब्लम्स पढ़ी थी रिवर मैन प्रॉब्लम्स या रिवर स्विमर प्रॉब्लम्स। जैसे कि अब नदी बह रही है, आप इस तरफ रहते हो, कोई उस तरफ रहता है, तो आप कैसे, अ, बिल्कुल एग्जैक्ट यहाँ से स्टार्ट करके और वहाँ बिल्कुल दूसरे किनारे पे पहुँच सकते हो, कितना टाइम आपको लगेगा, कहाँ जा करके आप लॉन्च होगे पानी के थ्रू, जो वाटर की वेलोसिटी, नदी जिस वेलोसिटी से बह रही हो वो कैसे आपको इम्पैक्ट करेगी, वो सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहाँ से जा करके देख सकते हो। आज के वीडियो के अंदर हम स्टडी करेंगे projectile motion. क्या है ये? हमने एक पत्थर उठाया, ग्राउंड पे खड़े हैं हम, ठीक है, ग्राउंड से हमने एक पत्थर उठाया और फिर हमने उसको फेंक दिया। Projectile motion का दूसरा पार्ट तो ये है कि आप कहीं पहाड़ पे जाके बैठ जाओ या कोई एक ऊंची टंकी पे जाके बैठ जाओ, आप बड़े मायूस बैठे हो, आपने एक पत्थर लिया और नीचे गिराया, उसकी बात नहीं कर रहे हम, आज की वीडियो में नहीं करेंगे वो, आ, नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम बात करेंगे जब हम किसी एक हाइट पे बैठे होंगे और वहाँ से एक पत्थर गिरा रहे होंगे। आज वो बात नहीं करेंगे। आज हम क्या बात करेंगे, केवल हम ग्राउंड पे बैठे हैं, ग्राउंड से एक पत्थर उठा और ग्राउंड पे ही वो पत्थर गिरेगा, ठीक है। तो पत्थर जिस पाथ से जाएगा, क्या वो पाथ सर्कुलर होगा? नहीं। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास एक स्टोन है, कोई भी एक स्टोन है, ये हमारा एक स्टोन है, ये मैंने फेंका यहाँ से, तो ये जाकर के यहाँ लॉन्च हो गया, ठीक है। ये यहाँ पे ग्राउंड से मैंने फेंका था, ये क्या है हमारा ग्राउंड, और ग्राउंड पे ही जाके ये लॉन्च हो गया। तो क्या ये सर्कुलर पाथ में गया? अक्सर बच्चे इसको सर्कुलर पाथ समझने की गलती कर देते हैं, पर ये सर्कुलर पाथ नहीं है। कौन सा पाथ है? ये पैराबोलिक पाथ है, ये पैराबोलिक पाथ है, ठीक है। अब ये पैराबोलिक पाथ क्यों है? क्योंकि यहाँ पे दो चीज़ें हैं जो आप देख नहीं पा रहे हो। कौन सी दो चीज़ें हैं सर नहीं देख पा रहे? देखो, एक तो इसकी मोशन इस तरफ हो रही है और दूसरा इसकी मोशन ऊपर की तरफ भी हो रही है। इस स्टोन को अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखो ना, तो इसकी दो डायरेक्शन में मोशन हो रही है, एक इधर हो रही है, ठीक है, एक सीधा जा रहा है, देखो ऐसे सीधा जा रहा है, आगे की तरफ गया, तभी तो यहाँ सीधा गया, इसलिए तो यहाँ पहुंचा, और कुछ हाइट पे भी जा रहा है तो ऊपर की तरफ भी मोशन हो रही है। तो दो एक्सिस में इसकी मोशन हो रही है, इसीलिए ये कौन से टाइप की मोशन है? टू डी टाइप की मोशन है। और दूसरा ये जो, अ, मोशन है, ये मोशन अंडर ग्रेविटी है एक तरह से, ठीक है। जैसे आपने मोशन अंडर ग्रेविटी पढ़ा था, मैं वीडियो उस पर अपलोड कर चुका हूँ, नहीं देखा है तो वो भी अगर आप सर्च करेंगे motion under gravity by jitesh sir मिल जाएगा यूट्यूब पे, ठीक है। तो ये कौन सा है? Two D, two, two dimension motion है, projectile motion है, वो कैसी है? टू डायमेंशन है। फिर मोशन अंडर ग्रेविटी, ये मोशन है वो कैसी है? Motion under, motion under gravity. Motion है वो अंडर ग्रेविटी है, ठीक है, motion under gravity. Two D motion है, मोशन अंडर ग्रेविटी है, projectile motion भी मोशन अंडर ग्रेविटी का ही पार्ट है। और ये पैराबोलिक पाथ है, ये जो पत्थर जा रहा है ना, ये सर्कुलर पाथ नहीं है। ऐसे मत सोचना कि ये सर सर्कुलर शेप में गया, ठीक है, ये सर्कुलर और ये पैराबोलिक पाथ ही है, ये मैं प्रूव कर दूंगा, ठीक है, वो एक कंसेप्ट है अलग, उसकी बात करेंगे। यहाँ से स्टोन है वो सर्कुलर पाथ में ना होते हुए किस में जाएगा, पैराबोलिक पाथ में। तो एक तो वो एक्स एक्सिस पे इस, ये जो स्टोन है वो मूवमेंट कर रहा है, और एक वाई एक्सिस पे कुछ हाइट पे भी जा रहा है और कुछ डिस्टेंस को भी ट्रेवल कर रहा है। यानी मिला के अगर मैं इस पैराबोलिक पाथ को बोलना चाहूँ तो ये क्या है, horizontal motion, horizontal motion plus vertical motion. अगर मैं इसको मिला के बोलना चाहूँ तो क्या है, horizontal motion, horizontal motion plus vertical motion. ये दो चीजें मिलकर के क्या बना रही हैं, पैराबोलिक पाथ बना रही हैं। ये projectile motion की बात चल रही है। इसमें हम वो भी पढ़ेंगे कि अगर आप चार जने हैं, ठीक है, चार फ्रेंड हैं आप, और चारों आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं लॉन्ग जंप में। आप ग्राउंड से उठेंगे, भाई आप ग्राउंड से जंप करेंगे, और लॉन्च भी कहाँ होंगे, ग्राउंड पे। ऐसा तो है नहीं आप उठेंगे स्पाइडरमैन की तरह बादल में, क्लाउड में चले जाएंगे, ऐसा नहीं होगा ना। आप ग्राउंड से उठेंगे और ग्राउंड पे ही लॉन्च होंगे। आप चारों भाग रहे हैं, सेम स्पीड से भाग रहे हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि उन सभी की स्पीड आपके बराबर है, उसके बाद भी आप क्या चाहते हैं, आप जीत जाएं, लॉन्ग जंप में आप ही जीते। क्या करना पड़ेगा, एंगल नाम की भी कोई चीज़ होती है यार, एंगल पे भी चीज़ें डिपेंड करती हैं। मतलब चारों की स्पीड आपकी भले ही सेम हो, लेकिन जिस एंगल पे आपने जंप लिया उस पर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। तो कैसे आप, आ, उस रेस के अंदर, उस लॉन्ग जंप के अंदर आप जीत पाएंगे, ये भी मैं आज आपको बताऊंगा। ऐसा कौन सा एंगल है जिस पे अगर आप जंप लेंगे तो आप सेम स्पीड चारों की अगर है, सेम स्पीड से आप चारों दौड़ रहे हैं, उसके बाद भी आप सभी से आगे निकलेंगे। वो बात भी आज हम करेंगे। मैक्सिमम डिस्टेंस आप ट्रेवल करेंगे projectile motion आपकी, मतलब जो projectile motion के अंदर जो आपकी डिस्टेंस होगी वो मैक्सिमम होगी, बात करेंगे उस बारे में भी। तो देखो ये कैसा पाथ है, पैराबोलिक पाथ है, horizontal motion plus vertical motion. इसको अगर और बढ़िया से अगर आपके सामने रखूं तो क्या कहेंगे इसको कि ये जो, ये जो पत्थर मैंने फेंका ये किसी ना किसी इनिशियल वेलोसिटी से गया होगा, और उस वेलोसिटी को मैं मान लेता हूं u। ये जो पत्थर है वो u initial velocity से गया होगा। तो वेलोसिटी तो एक वेक्टर है, और एक वेक्टर के दो कंपोनेंट होते हैं, एक x component दूसरा y component. जो यहाँ x component है वो क्या होगा, u कोस थीटा कैसे होगा? क्योंकि यहाँ पे अगर मान लें कि ये होरिजोन के साथ थीटा एंगल बना करके गया है, आपने थीटा एंगल पे पत्थर फेंका है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, you cos theta. ऊपर की तरफ आप देखेंगे वर्टिकल की तरफ तो क्या होगा, you sine theta. ये क्या होगा, you sine theta. इसमें तो आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि वेक्टर्स में हम पढ़ के आए हैं, वेक्टर्स में हम पढ़ के आए हैं you cos theta और you sine theta, ये दो कंपोनेंट होते हैं, जिधर थीटा होता है वहाँ कोस आता है, जिधर थीटा नहीं होता है वहाँ पे साइन आ जाता है। तो अगर मैं आपसे अब ये कहूँ कि ये जो ऑब्जेक्ट है, ये जो पत्थर है हमारा जो हमने फेंका है, इसकी एक्स में जो स्पीड है वो तो you cos theta है, और इसकी जो वाई में स्पीड है वो क्या है, you sine theta है। समझ पा रहे हो? इसकी दो मोशन हो रही हैं, एक मोशन तो ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड है, इसे कहाँ की तरफ, इससे ऊपर की तरफ, एक मोशन तो इससे ऊपर की तरफ, ये स्टोन है ना ऐसे जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है कुछ हाइट पे, कितनी स्पीड से जा रहा है, ये जिस स्पीड से जा रहा है वो क्या है, you sine theta, ठीक है, तो ये हो गया। और एक मोशन कहाँ की तरफ हो रही है, ये ग्राउंड है और ग्राउंड से इसकी जो एक मोशन है वो कहाँ हो रही है, ये पत्थर है हमारा, स्टोन है, एक मोशन इसकी बिल्कुल सीधी आगे की तरफ हो रही है, और ये किस स्पीड से जा रहा है, you cos theta. देखो खोल दिया है इस चीज़ को मैंने आपके सामने, देखो क्या है यहाँ पे, ये मेरा ऑब्जेक्ट जा रहा है, ये मुझे जाता हुआ तो कैसे नजर आ रहा है ऐसे, लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा सा खोल के देखूँ ना तो आप देखोगे कि ये दो तरह की मोशन कर रहा है। एक तो देखो ऊपर की तरफ, ये ग्राउंड है, ग्राउंड से ऊपर की तरफ मोशन कर रहा है, और मान लो ये यहाँ आके गिर रहा है, ठीक है, जहाँ भी आके गिरेगा खैर, तो you sine theta speed से जा रहा है ऊपर की तरफ और you cos theta speed से जा रहा है। वेलोसिटी के दो कंपोनेंट है, एक एक्स कंपोनेंट एक वाई कंपोनेंट। तो एक्स की तरफ तो ये है, होरिजोन की तरफ तो ये है, और वाई की तरफ वर्टिकल की तरफ ये है। ये बात आपको समझ आई होगी। जो हॉरिजॉन्टल मोशन है वो कौन सी डायरेक्शन में है, हॉरिजॉन्टल मोशन है वो तो एक्स डायरेक्शन में है। देखो पढ़ेंगे तो अच्छा पढ़ेंगे, नहीं तो फिर नहीं पढ़ेंगे। पूरा एकदम कंसेप्ट क्लियर करेंगे। ये वीडियो अगर आप देखोगे उसके बाद आपको projectile motion के लिए कोई दूसरा वीडियो नहीं चाहिए, मतलब जितना मैं इसमें बताऊंगा उसके लिए। तो देखो एक्स डायरेक्शन, उसके बाद देखो ये वर्टिकल मोशन है वो कौन सी डायरेक्शन में है, वाई डायरेक्शन में है। अभी तक, अभी तक आपको क्या-क्या बातें क्लियर हुई। पहला, ये मोशन अंडर ग्रेविटी है, टू डी मोशन है। जब ऑब्जेक्ट को ऐसे आप फेंकते हो वो पैराबोलिक पाथ से ट्रेवल करता है। पैराबोलिक पाथ दो चीज़ों से मिलकर बना, एक हॉरिजॉन्टल मोशन, दूसरा वर्टिकल मोशन। ये एक्स डायरेक्शन में है और ये वाई डायरेक्शन में है, ठीक है। एक इस तरह की मोशन है इसकी और एक इस तरह की मोशन है, ठीक है। एक यहाँ पे एक ये मोशन है और दूसरी ये है, ठीक है। यहाँ तक आपको बात क्लियर हो चुकी है। अब इसके एक्सेलरेशन की बात करें, एक्सेलरेशन आप जानते हो क्या होता है, change in velocity, rate of change of velocity, acceleration जानते हो ना भाई, final velocity minus initial upon taken time, acceleration. Horizontal की तरफ अगर देखा जाए तो इसका एक्सेलरेशन जो है, हॉरिजॉन्टल की तरफ अगर देखा जाए तो इसका जो एक्सेलरेशन है, एक्स डायरेक्शन में इसका जो एक्सेलरेशन है वो क्या रहेगा, जीरो, जीरो, क्योंकि इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में इसकी जो वेलोसिटी है वो चेंज नहीं हो रही, इसकी स्पीड चेंज नहीं हो रही। आप देखो यहाँ जो you cos theta है वो बिल्कुल कांस्टेंट बनी रहेगी। कैसी? कांस्टेंट, कांस्टेंट बनी रहेगी, ये चेंज होगी ही नहीं। लेकिन हाइट में आप देखो ये कुछ हाइट तक जाएगा, उसके बाद नीचे आने लगेगा, ये सीधा जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, हॉरिजॉन्टल में इसकी स्पीड चेंज नहीं हो रही। लेकिन ये जब वर्टिकल में जा रहा है तो कुछ हाइट तक जा रहा है, फिर इसकी स्पीड कम होने लग रही है। इसका मतलब इसकी वेलोसिटी बदल रही है। पहले तेजी से जा रहा था, फिर धीरे धीरे नीचे आने लगा। इसका मतलब इसका कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन भी होगा। किस, कौन सी, आ, कौन सी मोशन में? वाई डायरेक्शन की मोशन में। एक्स की डायरेक्शन में तो इसका कोई एक्सेलरेशन नहीं, ये तो जीरो होगा। ठीक है, ये क्या है आपकी वेलोसिटी ऑफ एक्स, इसको लिख सकते हैं ना वेलोसिटी इन एक्स। ठीक है, ये क्या है आपकी वेलोसिटी इन वाई, भाई ये तो सॉरी वेलोसिटी इन वाई है ना, ये वाई के अंदर है, और ये क्या है वेलोसिटी इन एक्स, क्या है you cos theta. ठीक है, अब अगर इसके अंदर मैं बात करूं एक्सेलरेशन की, इसके अंदर अगर मैं एक्सेलरेशन की बात करूं पहले केस के अंदर, देखो वहां पे तो मेरा एक्सेलरेशन जीरो है, मुझे देखने की जरूरत नहीं। यहां पे अगर मैं एक्सेलरेशन की बात करता हूं, देखो सबसे पहले जब ये ऊपर की तरफ जा रहा है तो इसकी, अ, स्पीड है वो क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है, कम होती जा रही है, ऊपर की तरफ कम हो रही है ना, इसलिए तो देखो एक ये ऐसे जाने लगा था, पर ये ऐसे धीरे धीरे होने लगा। तो ये इसकी मैक्सिमम हाइट है, अगर आप देखोगे ये हाइट क्या है इसकी मैक्सिमम, समझ पा रहे हो ना, ये इसकी मैक्सिमम हाइट है। तो इसके इस टाइम पे इसकी जो ऊपर की डायरेक्शन में, वर्टिकल के, अ, डायरेक्शन में इसकी स्पीड क्या हो चुकी होगी, जीरो। यहाँ पे जो इसका वी वाई है, वेलोसिटी ऑफ वाई यहाँ पे, या यू वाई है, वो क्या हो चुका होगा, जीरो। इस पॉइंट पे यू वाई क्या हो चुका होगा, जीरो हो चुका होगा, क्योंकि ये और ऊपर जा ही नहीं रहा। अगर इसके पास कुछ वेलोसिटी होती तो ये और ऊपर जाता, पर ये नहीं गया। मैक्सिमम हाइट के ऊपर, मैक्सिमम हाइट के ऊपर इसकी जो, अ, वाई डायरेक्शन के अंदर स्पीड है वो जीरो हो चुकी है। ठीक है, तो पहले इसकी स्पीड क्या हो रही है, आप अगर इस पॉइंट को ए मान लें और अगर इस पॉइंट को बी मान लें और इस पॉइंट को अगर सी मान लें, तो ए से बी अगर आप देखोगे, सॉरी लाइट प्रॉब्लम, देखो अगर इसको आप ए माने, इसको आप बी माने और इसको आप सी माने, तो पहले इसकी जो वेलोसिटी है, इसकी वेलोसिटी क्या है ऊपर की तरफ, देखो क्या है यू वाई. तो पहले तो जो वेलोसिटी है वो क्या होगी, पहले जो वेलोसिटी है वो डिक्रीज होगी, इसीलिए तो इसकी हाइट है वो कम होती जा रही है। पहले वेलोसिटी ज़्यादा थी पर अब धीरे धीरे डिक्रीज होती जा रही है। उसके बाद एक समय जब आएगा तो मैक्सिमम हाइट पे पहुंच के वाई डायरेक्शन में इसकी जो वेलोसिटी स्पीड है वो जीरो हो जाएगी। और उसके बाद ये स्पीड है वो देखो जब यहाँ पहुंच जाएगा तो फिर ग्रेविटेशन लगेगा और ये पॉजिटिव डायरेक्शन में फिर ये नीचे की तरफ तेजी से गिरेगा। तो उसका मतलब तो ये उसके बाद क्या होगी, इंक्रीज। और एक और हैक बता दूं इसके अंदर आपको, मैं एक और हैक बता देता हूं। क्या, अगर मान लो आपने यहां से 5 मीटर पर सेकेंड से फेंका, अगर आपने यहां से 5 मीटर पर सेकेंड से इसको लॉन्च किया, ठीक है, तो उसके बाद यहां पे जब ये गिरेगा तो उस टाइम भी लास्ट मोमेंट पे इसकी वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकेंड ही होगी। तो मैं यही बताने की कोशिश कर रहा हूं, पहले धीरे धीरे डिक्रीज हो, होते होते जीरो हो गई, 5 से 0 और फिर 0 से 5, समझ पा रहे हो। तो पहले क्या हुई डिक्रीज, फिर क्या हुई जीरो हो गई, और उसके बाद फिर से क्या हो गई इंक्रीज। तो एक्सलेशन है वो हम कह सकते हैं acceleration not equals to zero. जो ये सिचुएशन है, फर्स्ट सिचुएशन है उसमें acceleration not equals to zero, जो ये इक्वेशन है उसमें एक्सलेशन इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। इसको आप बोल दो एक्सलेशन, एक्सलेशन फॉर वाई, ठीक है ना, ये नॉट इक्वल्स टू जीरो और यहाँ पे एक्सलेशन इक्वल्स टू जीरो। तो आपको बात समझ में आ गई होगी भाई, जो projectile motion है उसका जो पाथ है वो पैराबोलिक होता है, ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दो से मिलके बनता है। हॉरिजॉन्टल में जो वेलोसिटी है वो यू वाई होती है, U Y, U Y sine theta, और सॉरी हॉरिजॉन्टल में U Y cos theta, U X cos theta, और ऊपर की तरफ क्या होगी यू वाई साइन थीटा, है ना, ऐसा मान लो। उसके बाद यहाँ पे पहले ये डिक्रीज होगी, एक्सलेशन इसमें कौन, इस एक्सलेशन इसमें जीरो रहेगा क्योंकि इसकी वेलोसिटी हमेशा क्या रहेगी, कांस्टेंट। इसके अंदर जो वेलोसिटी है वो कैसी रहती है, कांस्टेंट रहती है। इसकी जो वेलोसिटी है वो बदलती नहीं है, होरिजोन में बिल्कुल इक्वल वेलोसिटी रहेगी, लेकिन वर्टिकल में बदलती है, पहले डिक्रीज होती है फिर जीरो हो जाती है फिर इंक्रीज होती है। स्क्रीनशॉट लो इस चीज़ को और बेटर वे के अंदर समझने के लिए। देखिए इस सिचुएशन को फिर से क्रिएट करेंगे। ये हमारा स्टोन है, इसको हमने यहाँ से फेंका, ठीक है, और ये यहाँ आकर के लॉन्च हुआ, ठीक है। हमने किससे फेंका था, ग्राउंड से, ठीक है, ग्राउंड से फेंका था, और ये यहाँ भी कहाँ पे आकर के लॉन्च हो गया, ग्राउंड पे। तो ग्राउंड से ग्राउंड की बात हो रही है, हम कहीं पहाड़ी पे बैठ के नहीं फेंक रहे, क्लियर। अब यहाँ सबसे पहली चीज़, ये किस वेलोसिटी से गया, ये यहाँ पे किस वेलोसिटी से गया, ये you velocity से गया, you speed से गया। इसका एक जो कंपोनेंट है वो क्या है, अगर ये थीटा एंगल बना के गया तो क्या है you x sine theta, या फिर you x जो है वही कंप्लीट क्या है, इसका एक्स कंपोनेंट क्या है you cos theta, ठीक है। और जो ऊपर वाला कंपोनेंट है वो क्या हो गया you sine theta. जहां पे थीटा होता है वहां कोस थीटा आता है, जहां थीटा नहीं होता है उधर साइन थीटा आता है, ठीक है। अब अलग-अलग सिचुएशंस पे इसकी बात करते हैं। देखो ये तो हो गई इसकी पहली सिचुएशन, दूसरी सिचुएशन पे बात करेंगे, तीसरी सिचुएशन पे बात करेंगे, ठीक है। मैक्सिमम हाइट हो गई बीच में, अलग-अलग पोजीशंस पे बात करते हैं, अलग-अलग पोजीशंस पे बात करेंगे। पहला देखो, यहां पे अगर इस पोजीशन पे देखूं तो क्या होगा, you cos theta, और ऊपर की तरफ क्या होगा, you sine theta, ठीक है। बात समझ में आ रही है ना। यहां पे देखूं तो कुछ कम हो गई होगी, हालांकि वर्टिकल कंपोनेंट कुछ कम हो गया होगा, ये तो सेम बना रहेगा ना, ये कुछ कम हो गया होगा। उसके बाद यहां पे अगर देखोगे तो यहां भी क्या होगा, ऊपर की तरफ you sine theta कुछ कम हो गई होगी वैसे, और ये क्या है you cos theta. उसके बाद यहां पे देखोगे, अगर, अगर यहां पे इस सिचुएशन में देखोगे तो यहां तो क्या होगा you cos theta बिल्कुल, पर यहां पे क्या हो गया होगा, यू वाई इसका जीरो हो चुका होगा, ऊपर की तरफ क्या हो गई होगी जीरो। अब यहाँ पे हमने you velocity ले रखी है इसलिए यू लिया, बाकी आप यहाँ पे कह सकते हो कि वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन क्या हो चुकी होगी, जीरो हो चुकी होगी, है ना। अच्छा, और आगे चलते हो, यहाँ पे कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी, कहाँ की तरफ होगी, नीचे की तरफ। इस बार जो भी you sine theta ऊपर की तरफ था वो इस बार अब नीचे की तरफ होगा। क्या होगा, you sine theta अब बढ़ती हुई जाएगी, और ये तो हॉरिजॉन्टल तो वो सेम रहेगा you cos theta. फिर यहाँ पे भी सेम चीज होगी, सेम चीज होगी you sine theta, और उधर क्या होगा you cos theta, और वही सेम चीज यहाँ पे होगी, सॉरी इधर होगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या होगा, ये हो जाएगा you cos theta, और यहाँ पे क्या हो जाएगा you sine theta. समझ पा रहे होंगे आप बात। तो यहाँ हम क्या देख पा रहे हैं कि जो वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन है वो कांस्टेंट है, वो नहीं बदल रही है, वो कांस्टेंट बैठी हुई है। इसी वजह से एक्सेलरेशन एक्स डायरेक्शन के अंदर क्या है, जीरो। लेकिन जो वेलोसिटी है वाई डायरेक्शन के अंदर, जो वेलोसिटी है वाई डायरेक्शन के अंदर आप देखो बदल रही है। यहाँ पे you sine theta थी, यहाँ पे you sine theta, एक सिचुएशन आई जब आके जीरो हो गई, बदल रही है ना। पहले क्या हो रही है, डिक्रीज, फिर जीरो हुई, अब क्या होगी, इंक्रीज, ये हो रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब velocity in Y direction not equal, uh, not equals to constant, not equals to constant, ये कांस्टेंट तो बिल्कुल नहीं है, इसी वजह से acceleration of y direction not equals to zero, कुछ ना कुछ एक्सेलेरेशन जरूर होगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट लो, फिर क्वेश्चन करते हैं। Speed of projectile at its maximum height is half of its initial speed, the angle of projectile is. Question है नीट 2010 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। देखो आपको क्या बोल रहा है, सिचुएशन को ड्रा करना है। सबसे पहले आपको ये बोला कि आपका अगर ये प्रोजेक्टाइल है, ये आपका प्रोजेक्टाइल है, ठीक है, ये बोल रहा है कि at its maximum height is half of its initial speed. अगर हम मान लें कि ये you speed से गया था, यू इसकी इनिशियल स्पीड थी, तो एक इसका कंपोनेंट होगा हॉरिजॉन्टल और एक होगा वर्टिकल। यहाँ पे क्या आ जाएगा, you cos theta, अगर ये थीटा एंगल के साथ गया था तो you cos theta, और यहाँ क्या होगा, u sine theta. उसके बाद बोल रहा है projectile at its maximum height is half of its initial speed. यहाँ पे क्या बोला, speed of projectile of its maximum height, maximum height की बात हो रही है, मतलब यहाँ से ये किस पे है, एच मैक्सिमम पे, इसकी मैक्सिमम हाइट पे है, ठीक है, of its initial speed, so the angle of projection is. यहां से एक बात समझ में आ रही है कि मैक्सिमम हाइट पे क्या होता है, मैक्सिमम हाइट पे वाई के अंदर तो इसकी स्पीड जीरो हो जाती है, बचता है सिर्फ एक्स, वाई में तो जीरो हो गई ना भाई, स्पीड वाई के अंदर तो कैसी जीरो, केवल क्या बचेगा, you cos theta बचता है, you cos theta. इसका मतलब you cos theta किसके बराबर कह रहा है, इसका आधा है, यू का आधा, ऐसा ही तो कह रहा है। तो ये कह रहा है कि u cos theta, u cos theta बराबर है you by two के। भाई ये कह रहा है ना कि मैक्सिमम हाइट पे जो इसकी स्पीड है वो किसके बराबर है, जो आप चले थे लेके उसकी आधी है, ऐसा बोला है इसने। Its maximum height is half of its initial speed, बहुत आसान है। And the angle of projection is, आपसे एंगल पूछ रहा है, थीटा पूछ रहा है, निकाल लोगे आप, ठीक है। देखो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, यू से you cancel out, ये तो हो ही जाएगा ना, cos theta, cos theta equals to क्या बचा, वन बाई टू। तो यहाँ से अगर आप चाहो तो क्या लिख सकते हो, देखो theta equals to cos inverse one by two, theta equals to cos inverse one by two, ऐसा लिख सकते हो। तो कोस के अंदर वन बाई टू कितने की वैल्यू है, sixty, theta equals to sixty degree.
This is answer. वैसे यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं, नीट वगैरह के अंदर जब क्वेश्चंस आएंगे तो ऑप्शंस देख के भी आपको थोड़ा आइडिया लगता है। खैर आपका आंसर ये आएगा, समझ में आया होगा, स्क्रीनशॉट लो। देखो नीट 2013 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, थोड़ी सी वैल्यूज मैंने चेंज करी हैं, बाकी अदरवाइज सारा सेम है। देखो the velocity of projectile at initial point P is, ये वेलोसिटी दे रखी है, इनिशियल पॉइंट, इनिशियल पॉइंट मतलब यू, यू दे रखा है five i cap plus seven j cap. Its velocity in kilometre per hour, ठीक है, किलोमीटर पर हावर में ये है और किलोमीटर पर हावर में आगे पूछ रहा है एट पॉइंट क्यू, ठीक है। तो जो इसके लिए डायग्राम होना चाहिए था वो क्या था, देखो ये आपके पास अगर पी पॉइंट है तो ये ऑब्जेक्ट अगर ऐसे जा रहा है और अगर ये क्यू पॉइंट पे आके गिर रहा है, ठीक है, तो पी पॉइंट पे इसकी जो भी वेलोसिटी है यू, और क्यू पॉइंट पे जो इसकी वेलोसिटी है वो क्या होगी, होगी तो यू ही स्पीड, पर वेलोसिटी थोड़ी सी बदल जाएगी। क्या होगा, अगर यहाँ से ये गया है यू से तो इसका एक कंपोनेंट है हॉरिजॉन्टल, एक है वर्टिकल, कितनी बार बताएंगे, है ना। देखो ये फाइव आई कैप किस में होगा, आई कैप कहाँ की तरफ, हॉरिजॉन पे होता है, एक्स एक्सिस में होता है, मतलब यहाँ पे कितनी रही होगी, फाइव रही होगी, है ना, फाइव आई कैप तो यहाँ ही हो सकता है। वाई एक्सिस में कितनी रही होगी, वाई एक्सिस में कितनी रही होगी, सेवन जे कैप, तो यहाँ पे सेवन जे कैप। समझ जाओ यार, आ, ये एक्स एक्सिस के लिए आई कैप, वाई एक्सिस के लिए जे कैप, है ना। यहाँ पे आने के बाद तो एक बात बताओ, जब यहाँ पे ये आता है तो क्या होता है, इधर तो क्या रहता है हमारा फाइव आई कैप, ये तो सेम रहेगा, लेकिन ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, देख पा रहे हो। पहले वाई एक्सिस में ऊपर की तरफ थी, पर अब वाई एक्सिस में नीचे की तरफ हो चुकी है। क्या ये, अ, माइनस सेवन जे हो जाएगा, क्या ये माइनस सेवन जे कैप होगा? डेफिनेटली। तो अगर ये पी पॉइंट पे ये था तो क्यू पॉइंट पे जो स्पीड होगी, जो वेलोसिटी होगी, वो क्या होगी, five i cap minus seven j cap, बस खत्म, है ना। ये डिफरेंस आएगा। अगर स्पीड पूछता तो, तो आप क्या कर दो, यू क्यू का क्या कर दो, मोड लगा दो। मोड कैसे निकालते हैं, फाइव का स्क्वायर प्लस माइनस सेवन का स्क्वायर और इसका क्या कर दो, स्क्वायर रूट। इसको सोल्व कर लो, निकाल लो, जो भी आएगा किलोमीटर पर हावर स्पीड होगी। ये वेलोसिटी है, ठीक है। वेलोसिटी से स्पीड निकालना हो तो इसका वेक्टर का क्या निकालना पड़ेगा भाई, वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालना पड़ेगा ना, ठीक है। तो ये आंसर है।
अब मुझे इस projectile motion के लिए तीन चीज़ें चाहिए। पहला time of flight, maximum height और हॉरिजॉन्टल रेंज। क्या क्या है ये आपको बता दूं। मैक्सिमम हाइट तो एच होगा और हॉरिजॉन्टल रेंज आर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, ये हमने यहाँ से एक पत्थर फेंका, you velocity से फेंका, आप देख पा रहे हो। तो इसका एक कंपोनेंट तो यहाँ होगा, क्या होगा, क्या बोलेंगे, अगर यहाँ पे थीटा एंगल है, भाई जहाँ थीटा होता है वहाँ कोस थीटा, तो you cos theta. एक कंपोनेंट कहाँ की तरफ होगा, ऊपर की तरफ होगा, क्या होगा, you sine theta, है ना, यहाँ पे you sine theta होगा। यहाँ से हमने फेंका, ठीक है। पहली चीज टाइम ऑफ फ्लाइट, मतलब यहाँ से उठ के वहाँ गिरने में, यहाँ ओ पॉइंट अगर है तो यहाँ से उठ के यहाँ पे गिरने में इसने टोटल कितना समय लिया, टाइम ऑफ फ्लाइट, वो मुझे चाहिए पहला, ठीक है। वैसे आप टाइम ऑफ फ्लाइट पहले भी निकाल चुके हो जब हम मोशन अंडर ग्रेविटी पढ़ रहे थे, याद है आपको, you by जी आया था आधे के लिए, हाफ के लिए, जो ऊपर जाएगा तो you by जी, जब नीचे वापस आ जाएगा तो टू you by जी, याद है ना। उसके बाद आपको क्या करना है, दूसरा आपको मुझे चाहिए मैक्सिमम हाइट, यानी ये कहाँ तक गया, मैक्सिमम हाइट। ये ये पत्थर जो मैंने फेंका, जिस भी वेलोसिटी से मैंने फेंका, ये कितनी हाइट पे जाएगा, मैक्सिमम इसकी हाइट कितनी रहेगी, है ना, ये चाहिए मुझे H, H maximum, H maximum ये चाहिए। और तीसरा मुझे चाहिए हॉरिजॉन्टल रेंज आर। आर क्या है, ये आर है, यहां से ये गया ना यहां तक, ये आर है, यहां तक ये आर है। जितनी दूर ये गया है हॉरिजॉन के अंदर, हॉरिजॉन में यहां से चला था और कहां गया, यहां गया। ये, ये मुझे चाहिए हॉरिजॉन्टल रेंज। इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखो सबसे पहली चीज की बात करते हैं time of flight. Time of flight की बात करते हैं कि टी को कैसे निकालोगे। देखो टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए सीधा सीधा या तो आप क्या करो, या तो आप टू you by जी कर दो, टू you by जी, लेकिन आप एक डायरेक्शन की मोशन को पकड़ो। कैसे, या तो वाई वाली को पकड़ो या एक्स वाली को पकड़ो, दोनों को मत पकड़ना। वाई वाली डायरेक्शन को पकड़ते हैं, वाई वाली को पकड़ते हैं, है ना। तो क्या, four, four Y direction, Y direction, ठीक है, वाई वाली मोशन को पकड़ रहे हैं, है ना। आपको सीधा सीधा पता है कि अगर आप कोई एक ऑब्जेक्ट को अगर you velocity से ऊपर की तरफ फेंकते हैं और वो नीचे आता है, याद है ना, मैंने बताया था मोशन अंडर ग्रेविटी में, तो वो ऊपर जाने में जितना समय लेता है उसको बोलते हैं you by जी, और वो वापस आने में जितना समय लेता है वो भी होता है you by जी। और जो टोटल समय होता है वो क्या होता है, T equals to U by G plus U by G तो ये टोटल हो जाता है क्या, two u by g, two u by g, ये हो जाता है। हमारा ऊपर की तरफ, इस ऑब्जेक्ट की ऊपर की तरफ वेलोसिटी क्या, क्या थी, यू, लेकिन हमारी वेलोसिटी u sine theta है। तो आप क्या कर दो, आप टू you sine theta, आप क्या करो, two u sine theta by g कर दो। This is your time of flight, this is your time of flight, निकल गया, ठीक है ना। ये आपका टाइम ऑफ फ्लाइट होगा, ठीक है। क्या यहाँ पे लिख दूँ, two u sine theta by g, है ना, यहाँ पे लिख देते हैं two u sine theta by g, two u sine theta by g, ये होगा आपका टाइम ऑफ फ्लाइट। पूरी जर्नी यहाँ से लेकर के यहाँ तक इतने टाइम में ट्रेवल करेगा। इनिशियल वेलोसिटी को रख दो, एंगल जो दिया है उसका साइन निकाल के रख दो, और टू अपॉन में जो ग्रेविटेशन है वो तो टेन होगा ही, वो रख दो, बात खत्म, ठीक है। या फिर आप डेरिवेशन से कैसे सोल्व करोगे, पहले डेरिवेशन बताना चाहिए था, फिर शॉर्ट ट्रिक। अब आपको शॉर्ट ट्रिक समझ में आ गई है तो अब डेरिवेशन में मज़ा नहीं आएगा, पर देखो हमें करना है, करेंगे। फॉर वाई डायरेक्शन, है ना, वाई डायरेक्शन के लिए ले रहे हैं। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे मुझे ये बताओ, initial velocity for y direction क्या है, है ना, जो जो पूछ रहा हूँ बस वो बताते जाओ। Initial velocity for y direction क्या है, u sine theta, है ना, u sine theta. एक बात बताओ, फाइनल वेलोसिटी केवल हाफ का ले रहे हैं, अगर यहाँ पे मैं पॉइंट मान लूँ ए, अगर यहाँ पे मैं पॉइंट मान लूँ बी, केवल हाफ का ले रहे हैं ना, हाफ यहाँ तक आएगा तब की बात करूंगा, उसको फिर डबल कर देंगे, है ना, तो फिर पूरा हो जाएगा। भाई यहाँ तक का निकाल लिया तो यहाँ तक का सेम ही होने वाला है। अगर ऊपर वाला you by जी था तो नीचे वाला you by जी होता है, है ना। देखो you Y क्या है, u sine theta. अब जो फाइनल वेलोसिटी है यहाँ पे वो जीरो हो जाती है वाई डायरेक्शन में, आपको पता है, इधर चल रहे हो ना, यहाँ पे वाई, वाई क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो फाइनल वेलोसिटी और इन वाई डायरेक्शन क्या होगी, जीरो। क्या कुछ एक्सेलरेशन होगा, कहाँ की तरफ, नीचे की तरफ, तो माइनस जी, तो एक्सेलरेशन भी होगा। एक्सेलरेशन जीरो तो होगा नहीं, तो माइनस जी, ये माइनस जी एक्सेलरेशन भी होगा। ये सारी चीज़ें हमारे पास हैं। टाइम कितना लिया, ठीक है, टाइम मान लेते हैं एक बार के लिए टी, ठीक। तो अगर यहाँ पे मैं इक्वेशन लगाऊं v equals to u plus a t, क्यों लगाया मैंने, क्योंकि एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है। जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म होता है तो हमारी तीनों इक्वेशंस काम करती हैं। V equals to u plus a t, है ना, फर्स्ट इक्वेशन क्या होगा, देखो v equals to u plus a t अगर करते हैं तो v की वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी तो जीरो है, तो इसका मतलब zero equals to initial velocity क्या है, u sine theta, ये हमने लिखा u sine theta. Acceleration क्या है, माइनस जी है, तो माइनस जी माइनस जी और प्लस टाइम टी, टाइम है उसको टी मान लिया हमने। तो क्या होगा देखो, जी टी इक्वल्स टू, हमें टाइम चाहिए था ना, टी चाहिए था हमें तो, तो क्या मैं लिख सकता हूँ G T, G T equals to U sine theta, क्या ही लिख सकता हूँ, ठीक है। और फिर उसके बाद T equals to, T equals to U sine theta upon G, क्या ये लिखा जा सकता है? ये आपका हाफ टाइम आ गया, ए पॉइंट से लेकर के बी तक का आ गया। हमने उसकी की बात करी थी, फाइनल वेलोसिटी बी पॉइंट पे जीरो थी, इनिशियल जब हम चले थे u sine, u sine theta थी। अब देखो इसको डबल कर दो तो जो पूरा टाइम होगा, टोटल, टोटल टाइम होगा, तो भाई हाफ जर्नी के लिए टी लगा, तो जो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट होगा वो क्या होगा, T equals to two into T. भाई जर्नी डबल हो गई तो टाइम भी डबल है ना, भाई हाफ थी अब जर्नी डबल है, तो क्या होगा देखो टू इंटू और you sine theta, तो सीधा सीधा है ना, क्या लिख सकते हो, T time of flight T equals to two U sine theta upon G, simple है ना, two U sine theta upon G, ठीक है। ये है आपका कंसेप्ट और ये फॉर्मूला है, that is very very important, इसको याद कर लेना, जरूर याद कर लेना। जितने फॉर्मूला अभी बताऊंगा सारे याद करने हैं, टाइम ऑफ फ्लाइट का भी, मैक्सिमम हाइट का भी, हॉरिजॉन्टल रेंज का भी, टी टाइम पे अगर हमें निकालना हो कितनी हाइट पे है वो भी, सारे बताऊंगा, चिंता मत करो अभी, है ना। तो T equals to two U sine theta upon G, इतना नहीं करना चाहते तो आपको पता है ऊपर जाता है you by जी, नीचे आता है you by जी, दोनों को जोड़ दो टू you by जी। ऊपर की वेलोसिटी क्या थी, यू की वैल्यू क्या थी, you sine theta, तो सीधा रखो यू की वैल्यू you sine theta, तो two U sine theta by G. Short trick भी बता दी, लॉन्ग ट्रिक भी बता दी, है ना, स्क्रीनशॉट लो। ये निकाल चुके हैं फर्स्ट। सेकंड की बात कर रहे हैं, देखो मैक्सिमम हाइट एच निकालना चाह रहे हैं ना, एच मैक्सिमम। सबसे पहले यहीं से बात करेंगे ए से लेकर के बी की, कहाँ, फोर वाई डायरेक्शन, ठीक है। तो ए से लेकर के बी की बात करें, initial velocity in Y direction कितनी है, U sine theta. Final velocity कितनी है, बी पॉइंट पे जाकर के फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो। कुछ ना कुछ एक्सलेशन भी होगा जो कि कितना होगा, माइनस जी। अच्छा, टाइम जो है उसको क्या मान लें, टी। और जो हाइट है, है ना, जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है, एच। तो एस को मान लेते हैं एच, एस को क्या मान लेते हैं, एच। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। थर्ड इक्वेशन लगाते हैं, देखो v square equals to U square plus two A S.
देखो v की वैल्यू तो जीरो है, आप जानते हैं, zero equals to u square, u है तो u कितना है, u sine theta, तो इसको रख देते हैं u square sine square theta plus two a, acceleration कितना है माइनस जी, तो into minus two g h, ये होगा माइनस टू जी एच, यही होने वाला है। तो जीरो इक्वल्स टू क्या हो गया, u square sine square theta minus two g h. हमें क्या चाहिए, एच हमारा कैपिटल था, हमें क्या चाहिए, हमें केवल चाहिए ये एच यहाँ से, तो टू जी एच को इधर उठा के ले आए, तो ये हमने लिखा two g h, h capital है, टू जी एच को उठा के इधर ले आया, प्लस का हो गया, इधर क्या बच गया, u square sine square theta. ठीक है, आगे करते हैं सोल्व। देखो टू जी एच है, हमें केवल एच चाहिए, एच मैक्सिमम, तो एच मैक्सिमम इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, u square sine square theta upon two g, है ना, u square, u square sine square theta upon two g, ये होगा आपके पास एच मैक्सिमम निकालने का फॉर्मूला। कंसेप्ट है, ठीक है, डेरिवेशन कैसे निका, निकाला है हमने, आपने देख लिया। शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा, शॉर्ट ट्रिक बताएंगे अभी आपको, ठीक है। ये आपको समझ आया एच मैक्सिमम कैसे निकाला हमने, बस वैल्यूज को पुट किया है, u square sine square theta upon two g. Important formula है, इसको भी याद कर लेना। शॉर्ट ट्रिक क्या है भाई, आपको याद है कि जब आप ऊपर की तरफ चीज़ें फेंकते थे, मतलब ऊपर की तरफ कोई भी ऑब्जेक्ट को फेंकते हो तो वो कितनी मैक्सिमम हाइट तक जाता है, उसका फॉर्मूला अगर आपको याद है, मैंने मोशन अंडर ग्रेविटी में बताया था, तो क्या होता है u square upon two g होता है, होता है ना, क्या होता है u square upon two g, ये होता है h equals to maximum height equals to होता है u square upon two g. अब हम y के बारे में बात कर रहे हैं, तो y के अंदर मेरी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, ये ऊपर की तरफ कितनी वेलोसिटी से कितनी वेलोसिटी जा रहा है, u sine theta, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा u square sine square theta upon two g. ये शॉर्ट ट्रिक है, है ना, कुछ नहीं, स्क्रीनशॉट लो। तीसरा है हॉरिजॉन्टल रेंज, इसके बारे में फाइंड आउट करेंगे। अब हॉरिजॉन्टल रेंज क्या है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना गया है ना, ए से लेकर के सी तक, सी मान लेते हैं इसको, तो ये हमें निकालना है। तो इस बार वाई डायरेक्शन तो ले नहीं सकते क्योंकि गया किस में है, हॉरिजॉन्टल में है, हॉरिजॉन्टल रेंज हमें चाहिए। तो इसके लिए क्या करेंगे, फोर, तो ये निकाल रहे हैं, क्या करेंगे, फोर एक्स डायरेक्शन, डायरेक्शन है वो तो एक्स ही लेनी पड़ेगी, नो डाउट। सबसे पहली चीज इसमें वेलोसिटी कितनी, इनिशियल वेलोसिटी जब चलना शुरू किया ए पॉइंट पे तो वेलोसिटी क्या थी, इनिशियल वेलोसिटी इन एक्स कितनी है, देखो यहां से चलना शुरू किया है, इस पॉइंट पे इनिशियल वेलोसिटी क्या है, u cos theta, u cos theta, भाई ऊपर की तरफ you sine sine theta थी तो इधर you cos theta है ना। एक्सलेशन, एक्स डायरेक्शन में एक्सलेशन क्या, वेलोसिटी तो बदल ही नहीं रही, वेलोसिटी तो कांस्टेंट है, तो एक्सलेशन कहाँ से आएगा, नहीं। एक्सलेशन क्या है, जीरो, एक्सलेशन जीरो है, एक्सलेशन क्या है, जीरो है। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना, एक्सलेशन जीरो है। उसके बाद क्या हुआ, हमें चाहिए डिस्प्लेसमेंट, एक्स डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, एक बात देखो, यहाँ से चला था यहाँ तक गया है ना, यहाँ से चल के यहाँ तक गया, डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, ये पूरा डिस्प्लेसमेंट हुआ यहाँ तक, ठीक है। हमें निकालना हॉरिजॉन्टल रेंज, तो आर ले लेते हैं इसको, ये तो निकालना, आर ही तो निकालना है हमें। टाइम, टाइम कितना है, वहाँ तक पहुँचने में टोटल टाइम कितना लिया, टाइम ऑफ फ्लाइट, अरे वही तो लिया है टाइम ऑफ फ्लाइट, यहाँ से वहाँ तक पहुँचने में टाइम कितना लिया, टाइम ऑफ फ्लाइट, तो जो, जो कि टी के बराबर है, ठीक है। अच्छा टी कितना निकाला था अभी हमने, याद है, टी इक्वल्स टू कितना निकाला था, टू you upon जी, और यू कितना था ऊपर की तरफ, you sine theta, तो two u sine theta upon g. ऐसे याद रखोगे तो याद रहेगा, है ना, ठीक है। तो two u sine theta upon g. तो यहाँ अब आ, कौन सी इक्वेशन लगाएं, सेकंड इक्वेशन लगाएंगे ना। तो s equals to क्या है, u t plus, s equals to u t plus half a t square. तो s की वैल्यू कितनी है, s की वैल्यू r है, इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, अच्छा टाइम यहाँ पे t की जगह क्या है, कैपिटल टी, यहाँ पे भी टाइम की जगह कैपिटल टी, तो ये स्क्वायर। तो u initial velocity क्या है, u cos theta रख देते हैं, u cos theta. अच्छा t कितना है, t तो हमारा ये आया था u sin theta, भाई टाइम ऑफ फ्लाइट रखना पड़ेगा ना, तो two u sine theta by g, तो यहाँ पे हमने रखा two u sine theta by g. उसके बाद plus half, plus half into acceleration कितना है, जीरो, और इनटू में चाहे टी स्क्वायर रखो चाहे मत रखो, अभी टी की वैल्यू चाहे यहाँ रखो मत रखो, जीरो हो जाएगा ना, फाइनली जीरो होगा, तो ये टर्म तो फाइनली क्या होगी, जीरो। तो यहाँ से देखो अब क्या आएगा, u cos theta, तो u cos theta और यहाँ पे क्या ये u square, देखो ये हो जाएगा u square cos theta और फिर साइन थीटा, तो टू आर इक्वल्स टू इसको लिख सकते हैं, आर इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, आगे लिखते हैं देखो, आर इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं भाई, टू तो रहेगा, तो यू स्क्वायर, यू स्क्वायर पहले टू लिख देता हूँ, टू यू स्क्वायर और कोस थीटा साइन थीटा है ना, cos theta sine theta upon, upon में जी है वो रहेगा, अपॉन में जी। ये हमारे पास आ चुका है। और आप इसको और आगे अगर करना चाहें, अगर इसको आप और आगे की तरफ भी करना चाहें तो और क्या होगा, देखो बोलेंगे सर हम यहाँ से सेटिस्फाई नहीं हैं, हम तो और आगे करना चाहेंगे। तो एक बात याद करो, साइन टू थीटा किसके बराबर होता है, आपने पढ़ा है ना मैथ्स में, साइन टू थीटा, तो क्या ये होता है two sine theta cos theta के बराबर, two sine theta cos theta के बराबर होता है। तो यहाँ पे two cos theta sine theta है मेरे पास, तो मैं इसको लिख दूं तो क्या हो जाएगा, देखो r equals to U square और इसको क्या लिख दूं, sine two theta, sine two theta upon g. ये भी आपका क्या है, ये भी आपका क्या आ गया, हॉरिजॉन्टल रेंज, हॉरिजॉन्टल रेंज आ गया, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको आप याद रखें। शॉर्ट ट्रिक और बता दूं, ये तो हो गया डेरिवेशन, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक और बता देता हूँ। आर इक्वल्स टू एक बार ले लो you x, एक बार ले लो यू वाई, है ना। साइड में करता हूँ, देखो कहीं जगह नहीं है, खैर यहाँ पे एक बार आप करोगे, क्या करोगे, टू you x और एक बार क्या करोगे U Y, initial velocity for Y और अपॉन ग्रेविटेशन, ये आर इक्वल्स टू करोगे, है ना। सीधा ये कर सकते हो। जो एक्स में आपको वेलोसिटी मिले ना, जो क्वेश्चन में दी हुई हो वो रख दो, आ, जो वाई सॉरी एक्स में दी हुई हो वो रख दो, और जो वाई में दी हुई हो वो रख दो। देखो एक्स में क्या है, क्या एक्स में you cos theta है, तो यहाँ पे you cos theta, ठीक है। क्या वाई में you sine theta है, तो यहाँ पे you sine theta. तो क्या ये आपके पास u को u से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा you square, तो क्या यही चीज आ जाएगी two U square cos theta sine theta. भाई u cos theta u sine theta, u का यू से करोगे u square sine theta cos theta, तो क्या two U square cos sine theta cos theta sine theta upon g आ जाएगा, ठीक है। इससे भी डायरेक्ट कर सकते हो, है ना, आएगा वही निकल के। ये शॉर्ट ट्रिक है क्योंकि बच्चे नीट की तैयारी भी कर रहे हैं ना, उसके लिए। तो स्क्रीनशॉट लो, देखो सेम कंसेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन है। The velocity of projection, velocity of projection of a projectile is given by, क्या है, u equals to, ये वेलोसिटी दे रखी है, टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है, मैक्सिमम हाइट निकालनी है और रेंज निकालनी है। देखो अब कितनी आसानी से ये क्वेश्चन सोल्व होगा। देखो आंसर निकालते हैं। सिचुएशन क्या है, ये आपके पास यहाँ से कोई ऑब्जेक्ट हो जाएगा, यू के अंदर क्या होगा भाई, आप देखो आई कैप, तो यहाँ पे क्या है 5, यहाँ पे 5 है, तो ऊपर की तरफ क्या होगा 10, ये 10 होगा। सीधी सीधी बात है ना यार, आई कैप में 10, जे कैप में, अ, मतलब आई कैप में 5 और जे कैप में 10, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट जा रहा है, ये ऑब्जेक्ट ऐसे जाके गिर रहा है, कहीं ऐसे जाके गिर रहा है, और इसकी इनिशियल वेलोसिटी आपको ये दे रखी है भाई 5 आई कैप और प्लस 10 जे कैप। तो आई के अंदर हमने ले लिया, ये आई कैप है हमारा 5 आई कैप और ये है हमारा 10 जे कैप। पूछ क्या रहा है, टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है। तो टाइम ऑफ फ्लाइट पहला, इसका फॉर्मूला अभी अभी आपने लिख-, निकाला है, time of flight equals to, भाई ऊपर जाएगा तो यू, you by जी, नीचे आएगा तो u by g, two u by g, है ना। तो क्या होता है two u sine theta by g, ये फॉर्मूला होता है, कहा था याद कर लेना। देखो क्या होगा, टू इंटू इनिशियल वेलोसिटी कितनी दे रखी है, ये आपका you sine theta है ना, you sine theta 10 के बराबर है, तो इंटू 10 और अपॉन में ग्रेविटेशन कितना होगा 10, यहाँ से कितना आ गया टू, टू सेकेंड। अगर ये मीटर पर सेकेंड है तो ये कितना आ गया 2 सेकेंड, सिंपल। दूसरा आपको निकालना है मैक्सिमम हाइट, दूसरा आपको एच मैक्सिमम निकालना है, मैक्सिमम हाइट निकालनी है। क्या फॉर्मूला है, U square sine square theta upon g, तो ये हो जाएगा U square sine square theta upon g. क्या मैं इसको ये लिख सकता हूँ you sine theta square, क्या मैं इसको ये लिख सकता हूँ U sine theta square upon g, क्या ये लिखा जा सकता है, है ना। ये अपॉन क्या था, टू जी था, अपॉन टू जी, ये अपॉन टू जी। देखो U sine theta, U sine theta कितना है, 10 है, you sine theta है भाई, ये, ये you cos theta है, ये you sine theta है, अगर ये एंगल थीटा हो, है ना। तो ये कितना आ जाएगा आपके पास, गिवन है आपको 10, तो 10 का square upon two into ten, तो ये 10 का स्क्वायर करोगे तो 10 into ten upon two into ten equals to 10 से 10 कैंसिल आउट, और ये 5, तो ये आ जाएगा 5, क्या निकाला है मैक्सिमम हाइट है ना metre, 5 metre, 5 metre is answer, 5 metre is answer, समझ गए। और उसके बाद आपको रेंज पूछ रहा है तीसरा, थर्ड में आपको क्या पूछ रहा है, रेंज। अभी अभी रेंज का फॉर्मूला ड्राइव किया है, two u x u y upon g.
Two u x u y upon g बताया है थोड़ी देर पहले, शॉर्ट ट्रिक बताई थी ना, सीधा निकालो, या फिर आप क्या करो सीधा रखो, देखो टू और यहाँ पे क्या आ जाएगा u square cos theta sine theta upon g, वैसे रख लो भाई। You cos theta कितना है, ये है पाँच, you sine theta कितना है दस, ठीक है ना। तो सीधा रखो two u cos theta u sine theta, उससे अच्छा क्या रखो भाई, सीधा u, two u x u y, तो you x आपको कितना है पाँच और ये कितना है दस और ग्रेविटेशन आपके पास है टेन, तो कितना आ जाएगा ये two into five into ten upon कितना आ जाएगा टेन, टेन से ten cancel out, R equals to ten metre. ये ऑब्जेक्ट कितनी दूर जाके लॉन्च होगा हॉरिजॉन्टल में, हॉरिजॉन्टल रेंज कितनी है दस मीटर की, है ना। तो देखो कितनी आसानी से क्वेश्चन सोल्व हो जाते हैं, कितने आसानी से क्वेश्चन सोल्व होते हैं अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है। सो ट्रिक भी बताई मैंने आपको और ड्राइव करना भी बताया, दोनों चीज़ें कहीं नहीं मिलेगा ऐसा, है ना। स्क्रीनशॉट लो। Velocity after time t, t time के बाद रिजल्टेंट वेलोसिटी, इसको रिजल्टेंट वेलोसिटी बोल दो, क्या है इसका मतलब ये निकालना, और साथ एंगल भी निकालेंगे, है ना। हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल क्या होगा उसकी भी बात करेंगे। देखो यहाँ से आपने एक ए पॉइंट से कोई एक पत्थर फेंका, ठीक है, किस वेलोसिटी से फेंका, यू से फेंका, तो इधर क्या होगा you cos theta, अगर ये थीटा है, और इधर क्या होगा you sine theta. ये बात तो कंफर्म है अभी तक। अब अगर मैं पूछूं कि भाई यहाँ तो आपने चलो कहा कि जो वेलोसिटी है वो मैक्सिमम है, मतलब y के अंदर जो वेलोसिटी है, y के अंदर जो वेलोसिटी है, मतलब y के अंदर जो वेलोसिटी है वो जीरो है, है ना। Y के अंदर यहाँ पे जो vy है वो आकर के क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो अगर कोई यहाँ पे आपको रिजल्टेंट वेलोसिटी पूछे कि भाई यहाँ पे वेलोसिटी बताओ, तो केवल कौन सी वेलोसिटी, u cos theta, तो आप सीधा क्या बोलोगे, u cos theta i cap. बात समझना, अगर आपको कोई बोले कि इस पॉइंट पे आप क्या बताओ, मैक्सिमम हाइट पे आप क्या बताओ, वेलोसिटी बताओ, रिजल्टेंट वेलोसिटी, एक्चुअल वेलोसिटी क्या होगी, तो x component plus y component. X, x ये जो एक्स कंपोनेंट है ये क्या है, u cos theta, u cos theta, और साथ में क्या होगा i cap, u cos theta i cap. अच्छा, साथ में यहाँ पे तो ये तो जीरो हो चुकी है, वाई कंपोनेंट तो जीरो हो गया, लेकिन यहाँ ना पूछ करके आपको क्या कहे कि आप ये बताओ कि इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे रिजल्टेंट वेलोसिटी क्या है। अब आएगा मजा, देखो यहाँ पे नहीं पूछ रहा, यहाँ पूछ रहा है, ठीक है, तो इसकी बात खत्म। अब यहाँ पे एक तो क्या होगा, एक तो क्या होगा you cos theta, वो तो चेंज होना नहीं है, ये तो कांस्टेंट रहती है। एक क्या होगा ऊपर की तरफ ऊपर की तरफ क्या होगा, u sine theta होगा। वो u sine theta कितना होगा उसकी बात कर रहे हैं। देखो for y direction, x direction की तो बात नहीं करनी क्योंकि ये तो u cos theta है, उसको तो बस आई कैप लगा के लिखना है, है ना। तो for y direction, y direction के लिए बात कर रहे हैं, और जो y direction के लिए वेलोसिटी है, देखो यहां से जब चला था तो वेलोसिटी क्या थी, इनिशियल वेलोसिटी y direction के लिए इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, ये थी u sine theta. इस पॉइंट पे फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, अरे वही तो निकालनी है, उसके बिना कैसे काम चलेगा। तो फाइनल वेलोसिटी हमारे पास है नहीं, वो हमें चाहिए। अच्छा एक्सेलेरेशन है क्या हमारे पास, एक्सेलेरेशन भी है, कितना है, माइनस जी है एक्सेलेरेशन फॉर वाई। एक्स के लिए तो कोई एक्सेलेरेशन नहीं है, इसलिए वेलोसिटी भी चेंज नहीं हो रही। अच्छा ठीक है, तो हमें, हमारे पास इक्वेशन होती है v equals to, v equals to u plus a t। Equation क्या है, v equals to u plus a t, है ना, u plus a t। u कितना है, u sine theta, u sine theta, acceleration minus g है तो ये क्या हो जाएगा, माइनस जी और t। ये वेलोसिटी आ गई फाइनल वेलोसिटी फॉर y। लेकिन हमें फाइनल वेलोसिटी फॉर y नहीं चाहिए, हमें यहां पे रिजल्टेंट वेलोसिटी चाहिए कि सच में जो वेलोसिटी है वो बताओ क्या है। तो जो फाइनल वेलोसिटी यहाँ पे, अगर यहाँ ये इनिशियल पॉइंट था, ये फाइनल पॉइंट है, तो यहाँ पे जो फाइनल वेलोसिटी है वो क्या होगी यार, एक्स कंपोनेंट की वेलोसिटी प्लस वाई कंपोनेंट की वेलोसिटी। तो ये हमने निकाली है, ये कितनी आई है, u sine theta minus g t. यहाँ पे हमारे पास कितनी आई है, u sine theta minus g t, ये आई है। और इस डायरेक्शन में कितनी है, ये तो सेम है, u cos theta, u cos theta. अगर मैं रिजल्टेंट वेलोसिटी की बात कर रहा हूं अगर इस पॉइंट पे, तो क्या मेरी रिजल्टेंट वेलोसिटी यही है, v resultant, v resultant क्या है, देखो एक तो u sine theta, अब देखो x component plus y component, x component तो u cos theta, ये तो हॉरिजॉन्टल वाला तो सेम है ना, फिक्स है यार, चेंज ही नहीं होता। u cos theta, u cos theta i cap, u cos theta i cap plus j cap के अंदर कितना है, u sine theta minus g t, ठीक है ना, u sine theta minus g t और साथ में क्या आ जाएगा, जे कैप। ये है हमारी resultant velocity, resultant velocity u cos theta i cap Horizontal component plus vertical component u sine theta minus g t j cap, ये हम निकालना चाह रहे थे। अगर आपको क्वेश्चन में आप पूछे कि आप ये बताओ भाई कि इस पॉइंट पे जो रिजल्टेंट वेलोसिटी है वो क्या होगी या स्पीड क्या होगी, स्पीड कैसे निकालोगे, इसका मैग्नीट्यूड निकाल देना, वेक्टर का मैग्नीट्यूड तो जानते ही हो कैसे निकालते हो। अच्छा यहाँ पे तो ये you cos theta है, मतलब you cos theta कौन है, यू का एक्स कंपोनेंट, तो क्या मैं इसको ये लिख सकता हूँ, यू का x component i cap plus ये कौन है, you sine theta कौन है, यू का वाई कंपोनेंट, भाई यहाँ यू से चले थे ना, तो यू का एक्स कंपोनेंट ये है, यू का वाई कंपोनेंट क्यों कौन है, you sine theta, तो यहाँ पे मैं लिख दूँ यू का वाई कंपोनेंट है ना, और minus G T, minus G T और जे कैप, ये भी लिख सकता हूँ ना मैं, ये भी लिख सकता हूँ, सेम ही तो बात है, मैंने कुछ अलग तो नहीं लिख दिया, ये भी नेट वेलोसिटी होगी मेरी, ठीक है। तो अब तो मैंने बात करी कि भाई टी टाइम के बाद वेलोसिटी क्या होगी, ठीक है, रिजल्टेंट वेलोसिटी क्या होगी। अब मैं बात करूंगा अगर आपसे ये एंगल भी पूछ लिया जाए, अगर ये एंगल भी आपसे पूछ लिया जाए तब आप क्या करोगे। आपसे अगर ये एंगल भी पूछे, अगर ये एंगल मान लेते हैं अल्फा, और आपको बताए ये एंगल बताओ यार तुम कि ये हॉरिजॉन्टल के साथ क्या एंगल बना रहा है, ये हॉरिजॉन्टल हो गया तो इसके साथ क्या एंगल बना रहा है, मतलब यहां से जब आपने फेंका तो ये थीटा एंगल बना रहा था, 60 था 70 था, हमें नहीं मतलब है, ठीक है। लेकिन ये बोल रहा है कि इतने हाइट पे आने के बाद, इतने टाइम बाद आप ये बताओ, जैसे इसकी वेलोसिटी पूछी ना इतने टाइम बाद, तो आपने टाइम को रखा, एक्सेलरेशन को रखा, निकाल लिया, ये भी नेट है। तो वैसे अब ये पूछ रहा है ये एंगल बताओ अल्फा क्या है, उसकी बात करूंगा, स्क्रीनशॉट लो। इसको बोलते हैं इंक्लिनेशन, इंक्लिनेशन विद, इंक्लिनेशन किसके था, एंगल किसके साथ, हॉरिजॉन्टल के साथ, horizontal after T time, after T time, ये निकाल रहे हैं अब हम, है ना, अल्फा निकाल रहे हैं। कैसे निकाल लेंगे, टेन अल्फा निकाल लो यार। Inclination with horizontal after T time, तो टेन अल्फा चाहिए ना आपको भाई, ये इस तरह इसको बाहर निकाल लेता हूं थोड़ा, है ना। तो ये सिचुएशन है हमारे पास, ये क्या है, you cos theta, ये you cos theta है ना, you cos theta, ये कितना है बताओ थोड़ा, u sine theta minus g t, U sine theta minus G T. I hope आपको यहाँ तक दिख रहा हो, है ना। ये है, ये हमारा जा रहा है यहाँ पे, हमें अल्फा चाहिए, ये सिचुएशन है, हमें अल्फा चाहिए। तो बताओ टेन अल्फा इक्वल्स टू क्या करते हैं, टेन अल्फा क्या करते हैं, आपको याद है perpendicular base perpendicular upon hypotenuse, hypotenuse base. तो perpendicular base perpendicular, perpendicular upon base. Perpendicular कौन है, ये है, ये है ना। ये क्या है, एक तरह से ये u का y कंपोनेंट है भाई। ये अगर वेलोसिटी u थी तो ये u का y कंपोनेंट है और ये u का क्या है, ये u का x कंपोनेंट है। तो perpendicular upon, perpendicular upon base, तो ये परपेंडिकुलर है u y। अब ये यहाँ पे u नहीं है, लेकिन अब ये क्या हो चुकी है, फाइनल वेलोसिटी हो चुकी है। ये क्या है, v y है। और यहाँ पे भी ये क्या है, फाइनल वेलोसिटी v। खैर ये तो चेंज ही नहीं हुई, इसकी तो फाइनल और इनिशियल बराबर है। अ, यहाँ पे, यहाँ पे तो इनिशियल था ये, यहाँ पे क्या था, इस, इस सिचुएशन में क्या था, ये यू वाई था, और इस सिचुएशन में ये क्या था, you x था। Initial velocity of x, initial velocity of y, ये u, u का x component, x component, y component. अब यहाँ जाके फाइनल वेलोसिटी क्या हो चुकी है, v हो चुकी है, है ना, फाइनल वेलोसिटी v हो चुकी है टी टाइम के बाद। तो अब ये क्या है, इसका v y component upon, upon v x component, है ना, वी वाई कंपोनेंट, ये हमने लिखा वी वाई, भाई परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये परपेंडिकुलर है भाई, ये परपेंडिकुलर ये होगा ना, इस, इस एंगल का ये परपेंडिकुलर होगा, इस ट्रायंगल का, इस ट्रायंगल का ये परपेंडिकुलर होगा, तो ये परपेंडिकुलर जो है ये इसके बराबर होगा। तो अगर ये वी वाई है तो ये भी वी वाई होगा ही ना, और अपॉन में ये we x है ही, ठीक है। तो V Y upon V x, ये बात अगर आपको समझ में आ गई तो बहुत बढ़िया, है ना। टेन अल्फा इक्वल्स टू, अगर आपको ये पता है कि भाई वी वाई और we x क्या है तो सीधा रखो और आ जाएगा आपके पास अल्फा कितना होगा, tan inverse V Y upon V x रख दो, इसको रख सकते हो ना ऐसे। अल्फा इक्वल्स टू क्या होगा, tan inverse V Y upon V x, V Y upon V x, यही तो होगा, ठीक है, हो गया। चाहो तो ये उठा के रख दो, है ना, वी वाई क्या है, ये है, ये उठा के यहाँ रख दो, और we x क्या है, ये, ये उठा के इसके नीचे रख दो। ये दोनों चीज़ें आ गई हैं। तो हमने देखा कि भाई जो वेलोसिटी आफ्टर टाइम टी है, टी टाइम के बाद अगर हमें वेलोसिटी निकालनी पड़ जाए तो हमें क्या करना है, थोड़ी देर पहले फॉर्मूला देख लिया। और अगर हम, हमें इंक्लिनेशन विद हॉरिजॉन्टल, अगर एंगल निकालना पड़ जाए हॉरिजॉन्टल के साथ टी टाइम के बाद, तो ये फॉर्मूला लगाओगे, इंपॉर्टेंट है।
याद कर लेना इसको, है ना, स्क्रीनशॉट ले लो इसका भी। अब क्वेश्चन करेंगे। देखो क्वेश्चन है, a projectile is thrown with a speed of 100 metre per second making an angle 60 degree, एक 60 डिग्री का एंगल बना रहा है with horizontal, find the time after which its inclination with horizontal is 45 degree. Sir बताते क्या हो, पूछते क्या हो, कैसे निकालेंगे हम? देखो आपको क्या कह रहा है, सिचुएशन को समझो, बहुत आसान क्वेश्चन है यार। देखो सिचुएशन समझ लो पहले। ये आपके पास अगर देखो, ये आपके पास एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट है ना, देखो ये आपका क्या है, इधर वाई, तो यहाँ पे वेलोसिटी you Y है और यहाँ पे वेलोसिटी नीचे की तरफ you x है। अगर यहाँ से चलना शुरू किया, ठीक है, आपको टी टाइम के बाद जाना है ना। अब यहाँ पे आप टी टाइम के बाद आ गए, इधर इस डायरेक्शन में वेलोसिटी बताओ मुझे क्या है, क्या ये we x है और इस डायरेक्शन में क्या वेलोसिटी वी वाई है? बिल्कुल। और आपको क्या दे रहा है जानते हो, आपको दे रहा है ये वाला एंगल, आपको अल्फा दे रहा है, अल्फा की वैल्यू दे रहा है 45 डिग्री, है ना, ये दे रहा है आपको अल्फा कितना दे रहा है 45 डिग्री। बोले कि एंगल मैं तुम्हें बताऊंगा, है ना, लेकिन तुम क्या बताओ, find the time after which, कि कितने टाइम बाद ये एंगल था, तो मुझे टाइम बताओ, है ना। और यहाँ पे, यहाँ पे जो एंगल दे रहा है थीटा, वो कितना दे रहा है 60 डिग्री, कि 60 से हमने फेंका था, कुछ टाइम बाद जाके ये एंगल कितना हो गया 45 हो गया। वो टाइम बताओ कितने पे हुआ ये, है ना। तो यहाँ पे जो वेलोसिटी थी वो तो क्या थी भाई, u cos theta, u cos theta होती है ना ये you cos theta, तो यू, इसको you x बोल सकते हो तुम, U x initial velocity of x, ये initial velo-, final velocity of x. और यहाँ पे क्या थी, you sine theta, है ना, यहाँ पे you sine theta थी। पर अब क्या हो गई है, अगर आपको याद है अभी हमने पढ़ा है, u sine theta minus g t, u sine theta minus g t. अब ये वेलोसिटी हो चुकी है, अब ये हो चुकी है ना। एक बात बताओ, टेन अल्फा कैसे निकालते हैं, ठीक है, तो देखो टेन अल्फा इक्वल्स टू क्या करते हैं, वेलोसिटी ऑफ वाई, भाई परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर क्या है, वेलोसिटी ऑफ वाई, अभी तो किया, अपॉन वेलोसिटी ऑफ एक्स, ऐसे तो करते हैं। अच्छा टेन फोर्टी फाइव आपको क्या दे रहा है, टेन फोर्टी फाइव रखो, tan forty five degree equals to velocity of y upon velocity of x. Tan forty five की वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है, है ना। तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 1 equals to velocity of y upon velocity of x. अब आएगा मजा, देखो अगर मैं ये कर दूं, अगर मैं ये कर दूं velocity of y upon velocity of x, इसको रखते हैं, वैल्यू रखते हैं। देखो वेलोसिटी ऑफ वाई कितनी हो जाती है, u sine, sine theta minus g t, ये हो जाती है।
U sine theta minus G T upon velocity of x, ये तो सेम बनी रहती है, यहाँ पे you cos theta है, यहाँ पे भी you cos theta ही रहती है, है ना। तो ये हमने किया you cos theta. क्या मैं इसको इधर मल्टीप्लाई कर दूं तो देखो क्या वैल्यू आएगी, you cos theta इधर आ गया मेरा, u cos theta equals to क्या आया, u sine theta minus G T, u sine theta. अच्छा थीटा की वैल्यू क्या है बताओ, 60 है ना, वो तो अल्फा है, वो मत रख देना, थीटा यहाँ से होता है, तो कितना है 60 डिग्री। और यहाँ पे क्या हो गया है you sine theta, तो u sine 60 minus G T, हमें टाइम निकालना है, है ना। जी की वैल्यू भी आपको पता है, एक्सलेशन 10 है ना, टेन टी, तो रख दो इसको टेन टी, ठीक है। ये सेपरेट है, उधर वाला पोर्शन सेपरेट है, उसमें मत घुस जाना, ये इधर उसके बाद कर रहा हूँ, है ना। अब देखो क्या होगा, यहाँ पे कोस सिक्सटी, कोस सिक्सटी की वैल्यू कितनी, वन बाई टू, और यू आपको दिया हुआ है, यू आपको दिया है क्या, इनिशियल वेलोसिटी दी है क्या, इनिशियल वेलोसिटी आपको क्वेश्चन में projectile is thrown with a speed of 100 metre per second, ये रहा दिया हुआ है क्वेश्चन में कि 100 से फेंका था भाई हमने, 60 डिग्री के एंगल पे फेंका था, उसके बाद जाके एंगल 45 हो गया, 45, तुम बताओ कितने टाइम पे हुआ, है ना। तो यू को 60, तो यहाँ पे मैं क्या करूँ, फोर, अ, 100 इंटू वन बाई टू, कोस 60 की वैल्यू वन बाई टू होती है, और यहाँ पे भी 100 और साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी होता है रूट थ्री बाई टू, है ना, और माइनस टेन टी। यहाँ से करोगे 50 बचेगा, यहाँ से करोगे 50 रूट थ्री, है ना, ये आ जाएगा 50 इक्वल्स टू, ये आ जाएगा यहाँ से 50 रूट थ्री माइनस टेन टी। क्या इन सभी में से 10 को बाहर किया जा सकता है? सभी को 10 से डिवाइड कर दो, क्या होगा देखो, सभी को अगर 10 से डिवाइड कर दिया जाए तो यहाँ पे क्या होगा 10, मतलब यहाँ पे होगा 5, यहाँ पे क्या आ जाएगा 5 आ जाएगा इक्वल्स टू, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास 5, और, अ, यहाँ पे 5 अगर देखो 5 अपॉन में 10 करोगे तो, अ, 10, 10 करोगे तो 5 रूट थ्री, सॉरी माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा 5, अ, यहाँ पे अगर 10 करोगे तो टी, आपको सिर्फ टी चाहिए, है ना, तो यहाँ पे कर दूँ क्या सर, इधर कर लेते बाद में इधर कर लेते, कोई बात नहीं यार, ठीक है, हो गई मिस्टेक, ठीक है। अब यहाँ से इधर आ रहे हैं हम, है ना, यहाँ से इधर आ रहे हैं देखो, तो t equals to हमारा कितना हो जाएगा, इसको उधर ले आओ यार, t को इधर ले आओ, 5 को इधर ले जाओ, t equals to, तो देखो क्या होगा, 5 रूट थ्री तो पहले से है, माइनस फाइव, फाइव रूट थ्री और माइनस फाइव, ऐसा ही होगा ना। 5 इधर आ गया, टी इधर आ गया, ठीक है, five root three minus five, और 5 को कॉमन ले लो बाहर, तो ये आ जाएगा 5 बाहर आ जाएगा, तो रूट थ्री माइनस वन, इस टाइम पे, इस टाइम पे ये कितना था मीटर पर सेकेंड, तो ये सेकेंड, इतने सेकेंड टाइम के बाद, इतने सेकेंड टाइम, ये हमारा आंसर है, है ना। इतने सेकेंड टाइम के बाद, इतने सेकेंड टाइम के बाद ये जो, ये जो ऑब्जेक्ट है ना, ये जो ऑब्जेक्ट है जिसको हमने फेंका था, प्रोजेक्टाइल हमारा, वो अल्फा एंगल 45 डिग्री एंगल बना रहा होगा। आसान क्वेश्चन था, कुछ नहीं किया यार हमने। टेन अल्फा ये होता है हमें पता है, टेन फोर्टी फाइव वन होता है, इसकी वैल्यू हमें पता है, हमने निकाली थी, इसको हमने रख दिया। ये हमेशा कभी बदलता नहीं है, जहाँ इतना है वहाँ पे इतना रहेगा, इनिशियल फाइनल ये सेम रहता है, इसको हमने रख दिया, फिर इसको इधर क्रॉस मल्टीप्लाई किया, इसको इधर किया, यू की वैल्यू क्वेश्चन में 100 दे के रखी थी, उसके बाद कोस साठ वन बाई टू होता है, साइन साठ, अ, रूट थ्री बाई टू होता है, बस वैल्यू निकाल ली यार, ख़त्म। स्क्रीनशॉट लो, आगे चलते हैं। अब हैं कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स, जैसे कि यहाँ पे पहला है relation between R and H, कि आर के बीच आर क्या है, हॉरिजॉन्टल रेंज, और एच क्या है, मैक्सिमम हाइट। तो आर और एच के बीच क्या रिलेशन होता है, ये होता है four H equals to R tan theta. ये रिलेशन होता है four H equals to R tan theta, and this relation is very very important, we can say that this is very very important. इस रिलेशन पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं वो आए हुए हैं, आगे भी आने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि अभी तक आए हैं तो आगे भी आएंगे निश्चित रूप से, तो इसको आप लर्न करें, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। Four H equals to R tan theta. उसके बाद नेक्स्ट अब बात करेंगे आर मैक्सिमम की। सेकेंड रेंज, रेंज मैक्सिमम। देखो कब आपकी रेंज है वो मैक्सिमम आएगी। आप चार लोग हैं, आपके बीच लॉन्ग जंप कंपटीशन चल रहा है, आप चारों सेम, सेम स्पीड से दौड़ते हैं, ठीक है, आप चारों भाग रहे हैं, तो कितने डिग्री एंगल पे आप खुद को जंप करें कि आप सबसे ज़्यादा आगे, आगे जाके गिरें, आपकी रेंज सबसे ज़्यादा हो, ये निकालने वाले हैं, है ना। तो यहाँ से आप मान लेते हैं, यहाँ से इस तरह से आपने जंप किया, तो ग्राउंड के साथ, ग्राउंड के साथ आपका क्या एंगल हो, थीटा कितना एंगल आपका हो कि आप सबसे ज़्यादा दूरी पे जाके लॉन्च हो जाएं, ठीक है, या आप लॉन्च हो गए कहीं दूसरी जगह जाके, है ना, ग्राउंड पे, ग्राउंड से ग्राउंड, ग्राउंड से हवा में कहीं घूम नहीं रहे, ग्राउंड से ग्राउंड गए, है ना। तो ये जो थीटा की वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, तो ये जो थीटा है वो है आपका 45 degree, theta equals to 45 degree, ठीक है। इस एंगल से आपको जंप लेना पड़ेगा। आप दौड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, सभी दौड़ रहे हैं, किसी ने 30 से जंप लिया, आ, किसी ने 20 से जंप लिया, किसी ने 60 से जंप लिया, लेकिन सबसे आगे आप जाएंगे, आपकी रेंज सबसे ज़्यादा होगी, सेम स्पीड से आप आ रहे हो भले ही क्यों ना, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू 45 होनी चाहिए, लेकिन इसका डेरिवेशन समझते हैं ऐसा क्यों होगा। देखो आपको पता है आर की वैल्यू क्या होती है, U square sine two theta upon g.
अब मैक्सिमम वैल्यू अगर आपको निकालनी है तो इसका डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। भाई आपको आर की क्या चाहिए, मैक्सिमम वैल्यू, तो आप क्या करें, देखो आप क्या करें, D R upon D theta करें, D R upon D theta करें। डिफरेंशिएशन पढ़ रखा होगा, नहीं, नहीं पढ़ा है तो मेरा वीडियो देख लो, डिफरेंशिएशन पे है, डिफरेंशिएशन बाई jitesh sir है ना, देखोगे तो मिल जाएगा यूट्यूब पे। अब देखो यहाँ पे you square, you तो ऐसे कैसे रहेगा, थीटा के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो साइन टू थीटा का हो जाएगा। देखो you square upon जी तो रहेगा ऐसे का ऐसे, you square upon जी तो ऐसे ही रहेगा, और साइन टू थीटा, तो साइन टू थीटा का क्या हो जाएगा, कोस टू थीटा, और फिर टू थीटा का क्या होगा, टू थीटा का हो जाएगा टू, और इसके इक्वल में रख लेते हैं जीरो, इसके इक्वल में रखेंगे जीरो। तो क्या हो गया देखो, इनको कंपेयर कर देते हैं एक बार, तो ये देखो you square upon जी एक बार जीरो हो जाएगा और ये कोस टू थीटा, तो टू कोस टू थीटा बराबर किसके होगा, जीरो के। ये टू भी उधर जाके जीरो हो जाएगा, भाई टू भी उधर जाके क्या होगा, zero. Two theta equals to cos inverse zero, cos में कितने डिग्री की वैल्यू है वो जीरो होती है, नाइन्टी की। तो देखो टू थीटा इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, ninety degree. Two theta equals to क्या आएगा, नाइन्टी। अच्छा थीटा इक्वल्स टू क्या आ जाएगा यहाँ से, forty five degree, forty five degree. भाई नाइन्टी अपॉन टू करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री। और यहाँ जो एच की वैल्यू है वो क्या होगी, मैक्सिमम होगी, मैक्सिमम वैल्यू आएगी। मतलब जो एच नहीं सॉरी are की जो वैल्यू है वो क्या होगी, मैक्सिमम होगी इसके लिए। समझ पा रहे हैं आप? तो अगर आप सभी एक साथ दौड़ रहे हैं, आपकी भले ही सेम स्पीड है, देखो आर किस पे डिपेंड कर रहा है, साइन मतलब you square, इसकी वेलोसिटी पे भी डिपेंड कर रहा है ना। अच्छा यहाँ से अगर मैं लग-, लिख दूं, देखो अगर यहाँ पे थीटा की वैल्यू are के लिए अगर मैं 45 रख दूं तो अब तब क्या होगा, देखो आर इक्वल्स टू मैंने रखा you square sine और टू और इंटू फोर्टी फाइव, तो साइन नाइन्टी कितना होता है, साइन नाइन्टी वन होता है। भाई अगर मैं यहाँ पे रख देता हूँ R equals to U square sine two theta है ना, two into theta forty five, तो यहाँ पे क्या रखूंगा साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी अपॉन क्या हो जाएगा जी, जी। तो देखो यहाँ से क्या आएगा, आर इक्वल्स टू मेरे पास आ जाएगा साइन नाइन्टी की वैल्यू तो कितनी होती है, वन होती है, तो क्या बचेगा आर मैक्सिमम अगर मुझे निकालना हो और मेरे पास अगर इनिशियल वेलोसिटी मुझे पता हो तो मैं सीधा सीधा रख सकता हूँ you square upon जी। ये शॉर्ट ट्रिक हो गई आपके लिए, है ना। अगर आपको इनिशियल वेलोसिटी पता है और कोई पूछ रहा है कि मैक्सिमम रेंज क्या होगी, तो आप सीधा क्या रखो, इनिशियल वेलोसिटी को स्क्वायर करके और अपॉन में टेन रख दो, जो ग्रेविटेशन की वैल्यू दी गई है वो रख दो, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो रेंज मैक्सिमम आ गया, relation between R and H आ गया, ये जरूरी याद रखना है, इस पे क्वेश्चन करेंगे खैर, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो।
देखो क्वेश्चन है, projectile is fired at angle of 45 degree. एक प्रोजेक्टाइल है 45 पे फायर किया गया, ठीक है, मैक्सिमम जाएगा पता है, विद द हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल के साथ 45 का एंगल बनाया, एलिवेशन एंगल ये आपको निकालना है ना, elevation angle of the projectile at its short, uh, highest point, highest point पे जाने के बाद, as seen from the point of projection is. Okay, तो जो आंसर है वो क्या होगा? सबसे पहले आप सिचुएशन को ड्रा करें। देखो ये आपके पास हॉरिजॉन है, यहाँ से 45 डिग्री एंगल पे प्रोजेक्टाइल किया गया इसको, है ना। जब ये हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंचा, ऐसा मान लेते हैं कि ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है, यहाँ ये अपनी मैक्सिमम हाइट पे पहुंच चुका है, ठीक है। यहाँ पे जो हाइट है ना वो क्या है, ऐसा अज्यूम कर लेते हैं कि जो हाइट है वो क्या है, मैक्सिमम है। अब हमें क्या चाहिए, with the horizontal elevation angle of the projectile at its highest point, ठीक है, as seen from the point of projection. तो देखो जिस एंगल पे इसको प्रोजेक्ट किया गया था, मान लेते हैं, देखो वो एंगल इस तरफ है, ठीक है, ये नहीं है वो एंगल, ये मानते हैं वो एंगल 45 है, ठीक है ना, ये एंगल 45 है जिसमें इसको प्रोजेक्ट किया गया है, ये थीटा है, है ना। पर हमें ये वाला एंगल चाहिए, हमें ये अल्फा चाहिए, मतलब ये मैक्सिमम हाइट पे पहुंचने के बाद प्रोजेक्शन पॉइंट से, देखो seen from the point of projection, उसके साथ क्या एंगल बना रहा है, है ना। Elevation angle of the projectile at its highest point, highest point से यहाँ पे क्या एंगल बना रहा है ये हमें चाहिए, है ना। तो सबसे पहले ये जो वैल्यू है कितनी है भाई, ये अगर पूरी एच है, मैं पूरा आर है, रेंज पूरी आर होती है ना, तो ये कितना है आर बाई टू, यहाँ तक कितना होगा आर बाई टू, ये तो हम जानते हैं। यहाँ पे एच मैक्सिमम, ये हमारा एच हो गया, ठीक है। टेन अल्फा निकालना होगा हमें। टेन अल्फा क्या होता है भाई, परपेंडिकुलर बेस परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर क्या है एच, तो ये हमने लिखा H upon perpendicular base perpendicular upon hypotenuse, hypotenuse base, base कितना है आर बाई टू, तो ये हमने लिखा आर बाई टू। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अच्छा इसको और कैसे लिख सकते हैं, देखो टू ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा टू एच अपॉन आर, ऐसे भी इसको लिखा जा सकता है भाई, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है ना। देखो tan alpha, tan alpha equals to हमने लिखा एच, एच हमारा ये है और आर बाई टू ये है, ठीक है। तो वही हमने टेन अल्फा के लिए फॉर्मूला लगाया इस ट्राइंगल के लिए ना, तो टू एच बाई are, ये जो अल्फा है यही हमारा एलिवेशन एंगल है, यही हमारा एलिवेशन एंगल है, जो पूछ रहे हैं ना एलिवेशन एंगल, वही है ये हमारा। तो देखो जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, four H equals to R tan theta, ये रिलेशन होता है। टेन थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी है क्वेश्चन में, 45 डिग्री है, देखो यहाँ पे दी हुई है 45 डिग्री है, रख दो इसको। तो फोर एच इक्वल्स टू क्या होगा, आर टेन फोर्टी फाइव, और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, 1, तो इन टू में 1। तो आर इक्वल्स टू क्या आ गया यहाँ पे हमारे पास, आर इक्वल्स टू क्या बच गया, फोर एच। तो क्या ये वैल्यू को हम इसमें रख, रख दें आर के लिए, है ना। तो क्या ये हमारे पास टेन अल्फा इक्वल्स टू क्या होगा, देखो यहाँ से टेन अल्फा इक्वल्स टू, देखो ये कितना है टू एच अपॉन क्या हो गया फोर एच हो गया ना, एच से एच कैंसिल आउट, भाई एच से एच कैंसिल आउट तो कितना बच गया one by two, tan alpha equals to कितना बचा वन बाई टू, ठीक है। तो टेन, अ, अल्फा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, tan inverse one by two लिख देते हैं। तो alpha, alpha equals to tan inverse one by two, ये हमारा आंसर है, ठीक है। ये जो एंगल है ना, ये जो एंगल है अल्फा, वो इतना होगा टेन में जिसमें वन बाई टू जिसकी वैल्यू होती है ना, tan inverse one by two, ये हमारा आंसर होगा। तो बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है, स्क्रीनशॉट लो। ये जो चीज़ है इसको ज़रूर याद रखना है ना, four H equals to R tan theta, ये होता है, ये रिलेशन, इसको ज़रूर याद रखना, इंपॉर्टेंट है ना, इसलिए कहा था, काम आता है क्वेश्चंस में। एक क्वेश्चन है देखो आपके सामने, missile is fired for maximum range with an initial velocity of 20 metre per second. एक मिसाइल उसको फायर किया गया है उसकी मैक्सिमम रेंज के लिए और इनिशियल वेलोसिटी है 20 metre per second. If g equals to 10 metre per second square, the range of the missile is. और सीबीएसई एआईपीएमटी 2011 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो जो चीज़ें हमको दी हुई हैं उसको हम राइट डाउन करेंगे। देखो हमारे पास क्या है, मिसाइल है, उसको फायर किया गया है, मैक्सिमम रेंज के लिए फायर किया गया है। भाई मिसाइल है वो मैक्सिमम रेंज पे जाके गिरनी चाहिए। उसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो हमें दे दी गई है 20 मीटर पर सेकेंड, और ग्रेविटेशन की वैल्यू भी दे दी गई है, ग्रेविटेशन है वो भी क्वेश्चन में दिया गया है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और हमें कुछ चाहिए भी नहीं भाई, हमारे पास रेंज मैक्सिमम का फॉर्मूला क्या होता है, you square, और यहाँ पे जो साइन है साइन टू थीटा, तो वो तो 45 की रेंज होगी, आपको पता ही है 45 हमें लेना पड़ेगा। जैसे ही आप थीटा 45 डिग्री लोगे, मैंने तो आपको डायरेक्ट फॉर्मूला बताया था, थीटा 45 रखने की भी ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको बताया था यू स्क्वायर अपॉन जी, तो यू स्क्वायर अपॉन जी करोगे कितना आ जाएगा, देखो Twenty into twenty upon G की वैल्यू कितनी है, जी की वैल्यू टेन है, तो यहाँ से करोगे टू, ये आ जाएगा forty, forty R maximum, forty metre. इस मिसाइल की जो मैक्सिमम रेंज है वो फोर्टी मीटर है, चालीस मीटर तक ये मिसाइल जा सकती है। अगर ये किलोमीटर पर हावर में होता तो फोर्टी किलोमीटर तक ये जा सकती थी, है ना। फिर उसको फिर हमें कन्वर्ट करना पड़ता मीटर पर सेकंड में, इसी के अकॉर्डिंगली, है ना। तो ये फोर्टी मीटर पर सेकंड इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। खैर इसका क्या स्क्रीनशॉट लोगे, रफ करता हूँ। देखो ट्रिक के अंदर तीसरा पॉइंट है, तीसरी ट्रिक है क्या है, यहाँ पे आपके पास कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं वो होने चाहिए। एंगल है वो कैसे हों, कॉम्प्लीमेंट्री हों। Range is same for two angles of projection. दो एंगल की सेम रेंज कब हो सकती है? देखो एंगल अगर कॉम्प्लीमेंट्री हो यानी उनका एडिशन कितना आता हो, अगर दोनों एंगल को जोड़ लिया जाए A degree plus B degree, अगर ए और बी मेरे दो एंगल हैं तो दोनों को जोड़ने पे कितना आना चाहिए, नाइन्टी डिग्री। दोनों को जोड़ने पे कितना आना चाहिए, नाइन्टी डिग्री। ऐसे एंगल को कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है वो कहा जाता है। तो देखो इसके अंदर क्या हो सकता है, मान लेते हैं कि एक एंगल है आपका थीटा है तो दूसरा एंगल कितना हो, नाइन्टी डिग्री माइनस थीटा। अगर एक एंगल आपका थीटा है तो दूसरा कैसा होने, होना चाहिए, नाइन्टी डिग्री माइनस थीटा। अब देखो जैसे यहाँ पे एक आपका सेवेंटी है तो दूसरा आपका कैसा होगा, ट्वेंटी डिग्री। समझ गए। जैसे एक आपका मान लो फिफ्टी है, एक आपका फिफ्टी डिग्री है तो दूसरा कितना होगा, फोर्टी डिग्री। ठीक है, समझ पा रहे हो। अगर एक एंगल आपका मान लिया जाए, एक एंगल आपका मान लिया जाए कि थर्टी है तो दूसरा एंगल कितना होगा, सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी डिग्री। अब इस चीज़ को समझना, देखो मैं जो बता रहा हूँ, देखो यहाँ से ये हमारा हॉरिजॉन्टल है और ये है हमारा वर्टिकल, ठीक। अब मुझे एक, अ, बेसिकली कोई भी मान लो एक बॉम्ब है, एक बॉम्ब डालना है मुझे, एक बॉम्ब डालना है कहीं पे, और यहाँ पे ये बॉम्ब मैंने डाला, किसी भी एक एंगल पे डाला, किसी भी एक एंगल पे डाला है, और वो एंगल मेरा कितना है, थर्टी डिग्री है। थीटा वन ले लो इसको, थर्टी डिग्री है। अब मैं चाहता हूं कि मेरी जो मशीन है बॉम्ब डालने वाली, उसके अंदर थर्टी वाली जो पोजीशन है वही ख़राब हो गई है, थर्टी पे बॉम्ब दाग ही नहीं सकती। अब क्या करें भाई, तो अब मेरे पास दूसरा ऑप्शन ये है कि मैं थर्टी पे बॉम्ब को ना दाग करके, मतलब थीटा वन अगर काम नहीं कर रहा तो मैं थीटा टू पे चला जाऊं।
तो 60 डिग्री पे भी मैं अगर बॉम्ब को दागूंगा, 60 पे भी बॉम्ब को दागूंगा तो बॉम्ब वहीं जाके गिरेगा। समझ पा रहे हो? अगर ये मेरे पास एंगल कितना है 60 डिग्री, जो कि यहाँ है, मैंने वहाँ शो किया है, है ना, क्योंकि यहाँ भी 30 लिखा हुआ था। तो कहने का मतलब तब भी जो बॉम्ब है वो सेम पॉइंट पे जा करके प्रोजेक्टाइल होगा। यहाँ से मैंने फेंका सेम पॉइंट से, जब 30 से फेंका, जब 30 से फेंका तब भी बॉम्ब वहीं गया, और जब मैंने 60 से फेंका, जब मैंने 60 से फेंका जो कि थीटा 2 है, तो भी मेरा बॉम्ब सेम उसी पॉइंट पे जाके गिरेगा। और ऐसा करने के लिए देखो रेंज ऑफ सेम, यहाँ पे भी देखो आर सेम था, दोनों पॉइंट्स के लिए आर की वैल्यू बदली नहीं, दोनों एंगल्स के लिए आर की वैल्यू सेम बनी रही। तो इसके लिए क्या चाहिए, range is same for two angles of projection. तब हो सकती है जब दोनों एंगल आपके कैसे हों, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हों, ए और बी दोनों का एडिशन 90 आना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो दोनों एक पोजीशन पे जाकर के, अ, प्रोजेक्ट करेंगे, उसको एक पोजीशन पे जाके लॉन्च करेंगे, हमारा स्टोन हो, बॉम्ब हो या मिसाइल हो, कुछ भी हो, है ना। तो ये सिचुएशन है, स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले सकते हो। जो फोर्थ ट्रिक है हमारी वो क्या है, फोर्थ ट्रिक है वो हमारी क्या कहती है कि H upon H upon H four ninety minus theta, ninety minus theta. इस चीज़ को समझना आप। अगर देखो ये एच थी आपके लिए, अगर ये एच था यहाँ पे, ये 30 के लिए एच था, तो अब ये किसके लिए एच है, ये हाइट किसके लिए है एच, ये भाई ये एंगल कितना है 90 माइनस थीटा है ना, ये इसके लिए जो एंगल है वो कितना है 90 माइनस थीटा है। तो 90 माइनस थीटा वाला जो एच है, देखो H upon H upon H theta के लिए, एच थीटा के लिए अपॉन एच 90 माइनस थीटा के लिए इक्वल होता है टेन स्क्वायर थीटा के। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रख लेना। H theta H H theta, theta के लिए जो एच मैक्सिमम है अपॉन 90 माइनस थीटा के लिए जो एच मैक्सिमम है बराबर होता है टेन स्क्वायर थीटा के। आपने एक पत्थर फेंका 30 डिग्री पे, ठीक है, जितनी हाइट पे गया एच पे, उस एच को यहां रख दो एच थीटा, ठीक है। उसके बाद आपने 90 माइनस थीटा पे एक सेम पत्थर फेंका, वो जितनी हाइट पे गया 90 माइनस थीटा के लिए जो हाइट आए वो जितनी हाइट पे जाए उसको यहाँ रख दो, और वो इक्वल होगा किसके, टेन स्क्वायर थीटा के। थीटा की वैल्यू यहाँ पे जो भी है, थीटा 30 है ना, तो यहाँ पे 30 रख दो। इस सिचुएशन की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे थीटा की जगह क्या रखो, 30 रखो, तो वो इसके इक्वल आएगा। ये रिलेशन है। और पांचवी जो ट्रिक है, फिफ्थ जो ट्रिक है, वो आपको और बता देता हूँ इसके अंदर। जो T1 और T2 है वो हमेशा बराबर होंगे टू आर अपॉन जी के। किसके बराबर होंगे, टू आर अपॉन जी के। समझना इस बात को।
जो टी वन है वो क्या है, टाइम फॉर फर्स्ट स्टोन। जब पहला प्रोजेक्शन था, जब आपने 30 पे फेंका था, उसमें आपको कितना टाइम लगा होगा, टी वन। जब दूसरा पत्थर आपने फेंका तो आपको कितना टाइम लगा होगा, टी टू। ये इसी की बात चल रही है, range is same for angles of projection, इसी के अंदर है ये। तो पहला जब आपने फेंका तो टी वन टाइम लगा, दूसरा जब आपने फेंका तो टी टू टाइम लगा। तो वो दोनों टाइम है उसको आप रख दो, और जो ये रेंज है उसको रख दो आर और अपॉन में ग्रेविटेशन रख दो, ये वैल्यू एक दूसरे के बराबर आएगी। Range upon gravitation into two करोगे वो बराबर आएगा किसके, जब दोनों टाइम को आप मल्टीप्लाई करोगे उसके। समझ पा रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, ये भी यहाँ, यहाँ पे आपका इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना, और ये भी इंपॉर्टेंट है, इस पे अभी हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। और कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स क्या है, दोनों का एडिशन कितना आना चाहिए, 90 आना चाहिए, ठीक है। अगर आप 70 पे नहीं फेंक पा रहे तो आप कितने पे फेंको, 20 पे फेंको, आपका जो बॉम्ब है वहीं जाके गिरेगा, ठीक है, समझ गए ना। तो लॉन्च वहीं होगा आपका जाके, सेम। स्क्रीनशॉट लो। क्वेश्चन है देखो आपके स्क्रीन पे, four angles of projection of a projectile at angles 45 degree minus theta and 45 degree plus theta. So the horizontal ranges described by the projectile are the ratio of. देखो क्या कह रहा है आपसे, four angles of projection of a projectile at angle 45 degree minus theta and 45 degree plus theta. So the horizontal ranges described by the projectile are, angle first आपको दिया हुआ है 45 डिग्री प्लस थीटा और एंगल सेकंड आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है देखो 45 डिग्री माइनस थीटा। क्या ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं? चेक करते हैं, क्या ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हैं? क्या इन दोनों को ऐड करने पे, क्या इन दोनों को ऐड करने पे 90 आ रहा है? देखो 45 प्लस थीटा और प्लस 45 माइनस थीटा, थीटा से थीटा कैंसिल आउट हो जाएगा। देखो 45 प्लस थीटा, 45 माइनस थीटा, दोनों को ऐड करेंगे, थीटा से थीटा कैंसिल आउट, कितना आ जाएगा देखो 90 डिग्री आ जाएगा, 90 डिग्री आ गया। तो इसका मतलब ये कैसे एंगल है, ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है। तो जब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल आपके पास होते हैं, जो वैल्यू 90 डिग्री आपके पास आ चुकी है, तो इसका मतलब देखो जो इनकी रेंज का रेशियो होगा, रेंज फॉर 45 प्लस थीटा, भाई आप क्या करते हो, range for, range for 45, range for theta upon range for 90 minus theta, तो जो दिया हुआ है उसको रखेंगे ऐसे का ऐसे, तो 45 माइनस थीटा कितना हो जाएगा देखो ये आपके पास 1 अपॉन वन। तो इसका जो रेशियो आएगा, जो रेशियो निकल के आपके पास आएगा वो कितना होगा, जो रेशियो आएगा वो कितना होगा, वन रेशियो वन। ठीक है, दिस इज आंसर। तो दोनों से जो प्रोजेक्ट किया हुआ ऑब्जेक्ट है वो एक ही जगह जाके गिरेगा। ठीक है, ये स्क्रीनशॉट लो। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसके अंदर हमने समझा projectile motion को ग्राउंड से ग्राउंड पे टू डी के अंदर। अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ट्रेजेक्टरी इक्वेशन को भी ड्राइव करना सीखेंगे। अ, मतलब हम बेसिकली प्रूव करेंगे कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि जो projectile motion है ये कैसी होती है, ये पैराबोलिक होती है, इसका पाथ पैराबोलिक होता है, सर्कुलर नहीं होता है। तो उसको हम प्रूव करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। मिलते हैं। और उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसके अंदर हम किसी पहाड़ पे बैठेंगे। अभी तो हम ग्राउंड पे बैठ के पत्थर फेंक रहे थे, फिर हम पहाड़ पे बैठेंगे और वहाँ से या किसी भी ऑब्जेक्ट पे बैठ के पत्थर फेंकेंगे। ठीक है, वो उसमें नेक्स्ट आएगा। ठीक है, ध्यान रख के फेंकेंगे लेकिन नीचे किसी को लगना चाहिए, है ना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.